एवरेज रेट क्या होता है बेटा? वो रेट जो आप एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के अंदर निकालते हो, मतलब आपको एक टाइम इंटरवल दे दिया, सपोज जैसे टाइम इंटरवल है जीरो से लेकर पांच मिनट तक, तो इस पांच मिनट में रिएक्शन का रेट क्या है अगर आपको निकालना है तो आप एक पीरियड में निकाल रहे हो, and that is basically your average rate. हमारा जो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर और रेट कांस्टेंट है वो क्वांटिटेटिवली अगर हमें कोई पूछता है कि एक्सप्रेस करना है तो फिर वो हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं बेटा? वो हम एक्सप्रेस करते हैं with the help of Arrhenius equation. Tension मत लो, ये इक्वेशन मैं अभी तुम्हें पढ़ाऊंगी, ठीक है। थ्रेशोल्ड एनर्जी वो मिनिमम एनर्जी होती है जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को रिक्वायर्ड होती है इफेक्टिव कोलिजन करने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट है एक्टिवेशन एनर्जी। अब देखो रूम टेम्परेचर पर रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स के पास कुछ एनर्जी है, राइट। थ्रेशोल्ड एनर्जी तक जाने के लिए उनको थोड़ी एनर्जी देनी पड़ती है, तो जो ये थोड़ी एनर्जी देनी पड़ती है यही क्या होती है, एक्टिवेशन एनर्जी होती है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I really hope आप सब बहुत अच्छे होंगे बच्चों। So on a warm note, I Sonali Malik welcome you all to this incredible platform of Physics Wallah. तो बच्चे हम आ गए हैं हमारे chapter number third of your NCERT solution series और ये चैप्टर है chemical kinetics. तो बेटा बहुत ज़्यादा आप लोग बोल रहे हैं कि मैम जल्दी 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 वीडियोस डालो, हमारे पेपर आ रहे हैं, तो जल्दी ही रैपिडली हम जो है सीरीज में वीडियोस डालते जा रहे हैं। तो मेरे साथ तो ये आपका लास्ट चैप्टर होगा which is chemical kinetics, तो अच्छे से इसको फोड़ के सॉल्व करेंगे, राइट, ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं रह जाए जो हमारे Board exams में आने वाला है, ठीक है जी। चलिए तो बेटा अगर अपन बात करें यहाँ पर आपकी chemical kinetics की, पहले मैं हमेशा एनालिसिस देती हूँ सैम्पल पेपर जो इस साल आपकी सीबीएसई ने शूट करा है उसका, एज वेल एज जो आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर होता है उसका, ठीक है। तो एज पर my analysis बेटा जो हमारा सैम्पल पेपर है जो अभी सीबीएसई ने सितंबर में इशू किया था उसके अंदर एक एमसीक्यू था, मतलब एक मार्क, एक वेरी शॉर्ट था बेटा जी, मतलब हमारा दो मार्क, ठीक है, और एक हमारा शॉर्ट आंसर टाइप था, मतलब हमारा तीन मार्क, ठीक है, राइट। तो एक यहाँ पर असर्शन रीजन भी था, ओके जी। तो टोटल सात मार्क्स का जो था हमारा ये समान था, तो इसका मतलब chemical kinetics जो है वो सेवन मार्क्स का हमारा चैप्टर हो जा रहा है, राइट। इसी के साथ साथ जो लास्ट ईयर का पेपर था भाई उसमें जो है दो एमसीक्यू थे, एक असर्शन रीजन था, तीन मार्क्स तो यहीं पे कवर हो गए। इसके बाद एक केस बेस हम लोगों को दिया था question which was of four marks, ठीक है जी। तो टोटल सात नंबर का ये वहां भी आया था। तो इसका मतलब मोटा मोटा अगर हम एनालिसिस लगा ले तो ये चैप्टर कितने नंबर का हो जाता है भैया, सात नंबर का जो है ये हमारा चैप्टर हो जाता है। तो भाई इसको हम लाइटली तो डेफिनेटली नहीं ले सकते, क्योंकि हाँ जैसे ही हमारी ncert में नंबर ऑफ चैप्टर्स रिड्यूस हुए हैं फॉर your board exams, हर एक चैप्टर का जो हमारा you know bifurcation है या पोर्शन है या मार्क्स है वो बढ़ गया है। तो every chapter from physical chemistry is important, ठीक है जी, फाइन। सोल्यूशन आठ नंबर का था, इलेक्ट्रो नौ का था, ये सात का था, <coughs> ओके जी। तो खुद हिसाब लगा लीजिए कि कितने नंबर हमारे यहाँ पे बैठ रहे हैं, फाइन, चलिए तो अब अपन क्या करते हैं भाई, आ जाते हैं chemical kinetics के ऊपर। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटी सी चीज पूछ बोलना चाहती हूँ बच्चे। देखो ये जो सीरीज है आप लोगों के लिए बेटरमेंट के लिए है, लेकिन मैं एक चीज पहले ही आप लोगों को यह बता देना चाहती हूँ कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं ncert में जो बहुत ज़्यादा लेंदी हैं, ग्राफ बेस्ड है और जिनके हमारे बोर्ड एग्जाम में आने की कोई भी प्रोबेबिलिटी नहीं है। तो मैं यही ही एक्सपेक्ट कर रही हूँ आपकी साइड से भाई कि आप लोग जो है ऐसे क्वेश्चंस पर ज़्यादा टाइम ना लगाए। पता चले आप एक एक पॉइंट जो है ग्राफ का निकाल रहे हैं, फिर उसे प्लॉट कर रहे हैं, स्लोप निकाल रहे हैं, इंटरसेप्ट निकाल रहे हैं, इन सब चीज़ों का कोई यूज़ नहीं होगा। और ये सबसे ज़्यादा क्रूशियल टाइम है बेटा, अगर इस टाइम में हमने अननेसेसरीली क्वेश्चन कर लिए तो फिर भाई बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि जो क्वेश्चंस मैम बोल रही हैं कि इनको सॉल्व करना ज़रूरी है, आप केवल वही क्वेश्चंस पर ज़्यादा ध्यान दें, बाकी बस रफली समझ ले। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं विद chemical kinetics. तो क्या होती है भाई chemical kinetics? तो ये वो ब्रांच है साइंस की या chemistry की जहां हम रिएक्शन के रेट की स्टडी करते हैं, ठीक है जी। तो क्या लिखोगे भाई, क्या बोलोगे भाई, क्या है जी? ये वो ब्रांच है chemistry की राजे in which we study about rate of reaction. Reaction के रेट की स्टडी करते हैं किसके अंदर? Chemical kinetics के अंदर, ठीक है भैया। अपने को ये बात चकाचक समझ में आ गई मैम, ठीक है। चलो मैम, chemistry में केमिकल रिएक्शन पढ़ते हैं और इस रिएक्शन के रेट की स्टडी हम chemical kinetics में करते हैं। लेकिन मैम ये रेट क्या होता है? तो देखो तुमने पढ़ा है स्पीड। स्पीड क्या होती है? Distance by time. क्या होती है स्पीड? Distance by time. जैसे तुम्हारी कोई स्पीड होती है, वैसे रिएक्शन की भी एक स्पीड होती है और वो रिएक्शन की स्पीड ही क्या होती है? रिएक्शन का रेट होती है, ठीक है जी। क्या होता है रेट बेटा? रेट ऑफ रिएक्शन ये होता है change in concentration divided by time taken. अब ये जो चेंज है कॉन्सेंट्रेशन में, इस चेंज का मतलब क्या है कि कॉन्सेंट्रेशन में इंक्रीज भी हो सकता है या डिक्रीज भी हो सकता है। चेंज से हमारा मतलब क्या है? आइदर इंक्रीज और डिक्रीज। तो लिख लो भाई, जो ये चेंज है, इस चेंज का मतलब जो है इंक्रीज भी हो सकता है या फिर डिक्रीज भी हो सकता है, दोनों चीजें हो सकती हैं। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, ओके। अब आप बोलेंगे कि मैम डिक्रीज किसका होता है और इंक्रीज किसका होता है, तो तुमको पता है कि जैसे ही रिएक्शन चालू होता है भाई, रिएक्शन की कॉन्सेंट्रेशन क्या करती है? डिक्रीज कर जाती है, राइट। तो आप अगर with respect to reactant rate of reaction बता रहे हैं तो ये हो जाएगा decrease in concentration of reactant By time taken. Am I clear everybody? वही अगर हम प्रोडक्ट की बात करें तो प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन क्या करती है राजे? इंक्रीज करती है। तो अगर आप rate of reaction with respect to product बता रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा बेटा? Increase in concentration of product per unit time, right. अब आप जो है ये चेंज निकालते कैसे हैं? चेंज आप निकालते हैं बेटा फाइनल कॉन्सेंट्रेशन में से इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है। तो कैसे निकलेगा भाई? Final concentration minus initial concentration divided by क्या? टाइम टेकन, है ना। अब देखो अगर अपन रिएक्टेंट की बात करें तो रिएक्टेंट की फाइनल कॉन्सेंट्रेशन तो कम होती है, इनिशियल ज्यादा होती है, राइट, क्योंकि रिएक्टेंट कंज्यूम हो जाता है एक रिएक्शन में, इसलिए हमने यहाँ पर डिक्रीज लिखा है, ठीक है जी। वही हम प्रोडक्ट की बात करें, प्रोडक्ट की फाइनल कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होती है, इनिशियल तो जीरो ही होती है भाई, ठीक है जी। तो उसकी कॉन्सेंट्रेशन में इंक्रीज आ रहा है, तो इसलिए हमने यहाँ पर इंक्रीज मेंशन किया है। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है। अच्छा, अब अगर अपन बात कर रहे हैं टाइप ऑफ रेट्स, फाइन, तो टाइप ऑफ रेट्स में हमारे दो तरीके के रेट्स आपके ncert में दिए हुए हैं, मैं फटाफट से रिवाइज करवा रही हूँ ताकि इन पर बेस हम क्वेश्चन कर पाए। पहला जो रेट हमें पढ़ना है बेटा वो क्या है? वो है हमारा एवरेज रेट, ठीक है पुत्र। एवरेज रेट पर क्वेश्चंस हैं ncert बैक में काफी सारे, ओके। और जो दूसरा रेट होता है वो क्या होता है? Instantaneous rate, instantaneous rate, clear है। एवरेज रेट क्या होता है बेटा? वो रेट जो आप एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के अंदर निकालते हो, मतलब आपको एक टाइम इंटरवल दे दिया, सपोज जैसे टाइम इंटरवल है जीरो से लेकर पांच मिनट तक, तो इस पांच मिनट में रिएक्शन का रेट क्या है अगर आपको निकालना है तो आप एक पीरियड में निकाल रहे हो, and that is basically your average rate, ठीक है। यहां पर आप जो है मेरा बच्चा एवरेज रेट को रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मेरे पास आ, कोई रिएक्शन था ए चेंजेस इनटू बी का, एम आई क्लियर? तो यहां पर अगर मैं बात कर रही हूं बेटा जी हमारे एवरेज रेट की, तो जो भी आपका ए है उसकी कोई फाइनल कॉन्सेंट्रेशन होगी जिसको अपन ए टू बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं पुत्र जी? ए टू बोल सकते हैं। माइनस आप ए वन करेंगे, डिवाइड करेंगे किससे? T two minus T one से, ठीक है। ए टू फाइनल कॉन्सेंट्रेशन है ए की, ए वन जो है इनिशियल है, टी टू फाइनल टाइम है, टी वन इनिशियल है, राइट। तो यहां पर जो ये इंटरवल है इसे आप डेल्टा ए लिख देते हैं, Am I clear everybody? बोलिए ये बात क्लियर है कि नहीं है? फाइन। तो यहाँ पर एवरेज रेट के लिए हम डेल्टा सिंबल का यूज करते हैं, लेकिन इंस्टेंटेनियस रेट क्या होता है बेटा? इंस्टेंटेनियस रेट जो है वो आप एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे बताते हैं, मतलब यहाँ कोई इंटरवल नहीं, आप एक पर्टिकुलर पॉइंट पे या एक पर्टिकुलर टाइम पे बता रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर आप डेल के बजाय क्या यूज करते हैं बेटा? डी यूज करते हैं, ठीक है जी। स्मॉल चेंजेस के लिए हम डेल की बजाय डी यूज करते हैं, फाइन। अब आप जो ये रेट है विद रिस्पेक्ट टू रिएक्टेंट बता रहे हैं, है ना, तो बेटा रिएक्टेंट के लिए तो, तो ये A two minus A one जो है वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि रिएक्टेंट की फाइनल कॉन्सेंट्रेशन कम होती है, इनिशियल ज्यादा होती है, तो ये ऊपर वाली टर्म क्या हो गई, ये तो नेगेटिव हो गई। लेकिन भाई स्पीड या रेट कभी भी नेगेटिव नहीं होता, तो इसको पॉजिटिव करने के लिए इसके बाहर क्या लगाया जाता है, नेगेटिव साइन लगाया जाता है। क्लियर है जी? बोलिए क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है। लेकिन वही अगर आप विद रिस्पेक्ट टू प्रोडक्ट बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं बेटा, विद रिस्पेक्ट टू प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट का तो ये पॉजिटिव ही आएगा ना, है ना। तो अगर आप प्रोडक्ट का लिख रहे हैं तो बेटा प्रोडक्ट का तो ये पॉजिटिव ही आएगा, तो उसमें आपको नेगेटिव साइन लगाने की जरूरत नहीं है, ये हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, राइट। और यहाँ पे अगर आप प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में रेट लिख रहे हैं तो क्या हो जाएगा, D B by D T. Am I clear everyone? Clear हो गया है थोड़ा थोड़ा रेट के बारे में आप लोगों को, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा जी। अब देखिए अगर आपके पास एक कोई भी रिएक्शन है A A B B forming C C D D, तो ये स्मॉल ए है, ये हमारे कैपिटल ए का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है, स्मॉल बी कैपिटल बी का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है, स्मॉल सी कैपिटल सी का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है और स्मॉल डी कैपिटल डी का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा अगर हम ये बोलें कि हमको लिखना है क्या, रेट ऑफ रिएक्शन। अब पीछे जो मैंने एग्जांपल लिया था वहाँ पर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो है वो वन वन था, तो rate of reaction with respect to reactant and product ये निकल के आ गया था। लेकिन यहाँ पर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन तो नहीं है, है ना। Small A small B reactants का है, small C small D products का है। तो यहाँ पर क्या करेंगे भाई, देख यहाँ पर अगर हमें रेट ऑफ रिएक्शन लिखना है तो ये हो जाता है कि आपका जो भी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसको रखिए डिनोमिनेटर में और अंदर लिखिए क्या, आपका रेट, राइट। तो ये हो जाएगा रेट ऑफ रिएक्शन किसके रिस्पेक्ट में बेटा, विद रिस्पेक्ट टू रिएक्टेंट। ना मैं चाहूँ तो इस चीज को प्रूव भी कर सकती हूँ, लेकिन बेटा इस सीरीज में हमें ना, अ, डेरिवेशंस या थ्योरी नहीं रटनी है, हमें ट्रिक सीखनी है जिससे हम ncert बैक के क्वेश्चंस कर पाए। तो ये चीज आपको अच्छे से आती है, है ना भाई। ओके चलिए इसके बाद विद रिस्पेक्ट टू अगर मुझे रिएक्टेंट बी बताना है तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा one by B minus del B by del t. Clear है? प्रोडक्ट के रिस्पेक्ट में बताऊंगी तो one by C plus del C by del T, और ये हो जाएगा one by D plus del D by del T. Am I clear everyone? ठीक है। अच्छा देखो यहां पर बेटा जो तुमको ये minus del A by del T दिख रहा है या del B by del T दिख रहा है, इनको तुम बोलते हो रेट ऑफ डिसअपियरेंस। क्या बोलते हो भाई? Rate of disappearance. समझ इस बात को, रेट ऑफ रिएक्शन जो है with respect to reactant A क्या है? One by small a which is the stoichiometric coefficient into del A by del T. लेकिन इसके अंदर जो ये चीज मुझे दिख रही है, ये चीज, ठीक है, ये क्या है बेटा? ये है rate of disappearance of A. क्या है मेरा पुत्र ये? Rate of disappearance of A. ठीक है, तो क्या होता है भाई रेट ऑफ डिसअपियरेंस ए के रिस्पेक्ट में? Minus A by minus del T. ठीक है, वही अगर मुझे क्या लिखना है पुत्र, मुझे लिखना है rate of disappearance with respect to क्या बेटा जी? बी। तो क्या हो जाएगा? Minus del B by del T. ठीक है जी, ये तो हमने अब रिएक्टेंट्स की डिसअपियरेंस की बात करी, लेकिन प्रोडक्ट की तो अपीयरेंस होती है। तो rate of appearance of product क्या होगा बेटा? ध्यान से देखो, इधर आओ, जो तुम्हारा ये ब्रैकेट के अंदर del C by del T है ना, यही रेट ऑफ अपीयरेंस होगा। ठीक है जी, तो क्या बोलोगे भाई? Rate of appearance of C ये हो जाएगा बेटा plus del C by del T. ठीक है जी, वैसे ही आप लिख सकते हैं क्या, rate of appearance of D क्या हो जाएगा पुत्र? ये हो जाएगा plus del D by del T. Am I clear everyone? Okay, तो आपने रेट ऑफ डिसअपियरेंस अपीयरेंस लिखना सीख लिया है। अच्छा, यहां पर जो आपने ये इक्वेशन दी है इसमें आपने एवरेज रेट के रिस्पेक्ट में रेट ऑफ रिएक्शन बताया है। सेम इक्वेशन आप इंस्टेंटेनियस रेट के टर्म्स में भी लिख सकते हैं, है ना। जैसे मेरा मतलब क्या कि यहाँ पर आप जो है अगर इंस्टेंटेनियस के टर्म्स में लिख रहे हैं, राइट, तो फिर हमारा जो रेट ऑफ रिएक्शन है पुत्र क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा one by A minus d A by d t, ठीक है। वही विद रिस्पेक्ट टू बी लिखेंगे तो क्या होगा, one by B minus d B by d t, ठीक है, equal to one by C plus d C by d t equal to one by D plus d D by D T. Clear है? तो ये हमने रेट ऑफ रिएक्शन लिख लिया इंस्टेंटेनियस रेट के टर्म्स में, ठीक है जी। बहुत सिंपल सिंपल चीजें आपको याद होंगी। ओके जी, चलिए अब आ जाते हैं भाई रेट एक्सप्रेशन पे। तो देखिए बेटा, किसी भी रिएक्शन के लिए हम एक रेट की इक्वेशन लिखते हैं, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास एक रिएक्शन है जिसमें A moles of A combine कर रहे हैं बी मोल्स ऑफ बी के साथ और क्या बना रहे हैं, प्रोडक्ट बना रहे हैं। मैं आपको बोल रही हूँ कि इसके लिए रेट लॉ का एक्सप्रेशन लिखो। क्या लिखो? रेट लॉ का एक्सप्रेशन। तो अगर आप लॉ ऑफ मास एक्शन यहाँ पर लगाते तो आप लिखते कि रेट हो जाता के, के क्या है हमारा, रेट कांस्टेंट, इनटू ए की कॉन्सेंट्रेशन की पावर उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, इनटू बी की कॉन्सेंट्रेशन और उसकी पावर उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। लेकिन बेटा एक्चुअल में क्या होता है कि ये जो हमारा रेट लॉ का एक्सप्रेशन होता है ना, जो हम किसी भी रिएक्शन के लिए डिटरमाइन करते हैं, वो एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन होता है। और इसके अंदर बेटा हमको जो ये पावर्स हैं वो जरूरी नहीं है कि स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट्स ही निकल के आए ए और बी के। ये जो हमारी पावर्स है ये एक्चुअल में कुछ भी आ सकती हैं। तो इनको हम क्या लिख रहे हैं, हम लिख रहे हैं एक्स और Y. Am I clear everybody? क्या लिख रहे हैं इनको हम? <coughs> एक्स और वाई लिख रहे हैं। एम आई क्लियर? ठीक है। अब बेटा यहाँ पर जो ये के है, के अभी अभी बता दिया, फिर बता रही हूँ, के क्या है, रेट और वेलोसिटी कांस्टेंट, ठीक है जी, राइट। अच्छा, फिर ये जो x प्लस वाई है इसका जो सम है वो सपोज n के इक्वल हो जाता है, तो ये n क्या है, ये n है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। n क्या है भाई, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है। एम आई क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है, तो इसका मतलब ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा भाई, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा कि हम जो एक्सपेरिमेंटली रेट लॉ की इक्वेशन डिटरमाइन करते हैं उस रेट लॉ की इक्वेशन में जो कॉन्सेंट्रेशन की पावर्स होती हैं उनका जो सम निकल के आता है वही क्या होता है बेटा, ऑर्डर होता है। तो sum of powers of concentration of reactants in rate law क्या कहलाएगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कहलाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारा ऑर्डर अभी हमने पीछे ही देखा क्या है, एक्स प्लस वाई है, ठीक है। तो यहाँ से हमें ये समझ में आ गया कि भाई ये जो पावर है एक्स और वाई ये तो एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन होंगी। तो इसका मतलब क्या है कि जो ऑर्डर है ना भाई, ऑर्डर ये भी क्या होगा मैम, ये भी एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड होगा, बिल्कुल सही बात है, राइट। तो ये ऑर्डर भी क्या है, एक एक्सपेरिमेंटल क्वांटिटी है, राइट। चलिए याद रखना कि ये जो ऑर्डर है ये पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है या फ्रैक्शनल भी आ सकता है, ठीक है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट आ जाते हैं जी हमारी यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट के, ठीक है। ध्यान से देखिएगा भाई कि यहाँ पर सपोज आपके पास रेट लॉ की इक्वेशन क्या है, K into concentration of A की पावर एन, ठीक है। K क्या है, रेट कांस्टेंट है जिसकी यूनिट हमें डिटरमाइन करनी है। एन क्या है बेटा, कोई भी हाइपोथेटिकल रिएक्शन है उसका ऑर्डर है, है ना। अच्छा यहाँ पर मुझे कुछ कुछ चीजें तुम बताओ। अगर मैं तुमको बोलूं कि बेटा रेट की यूनिट क्या होती है, तो जल्दी से पहले पेज पे आ जाओ एक बार, ठीक है। देख यहाँ पर क्या किया था तूने, तूने जो है मेरा बच्चा यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन को टाइम से डिवाइड करा था रेट को निकालने के लिए, है ना। तो यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन यानी मोलैरिटी की यूनिट क्या होती है बेटा, मोल पर लीटर होती है। क्या होती है, मोल पर लीटर। और टाइम की यूनिट तो बेटा कुछ भी हो सकती है, मिनट हो सकती है, सेकंड हो सकती है, ईयर हो सकती है, आवर हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। तो मैं इसको जो है ना टाइम लिख रही हूँ, ठीक है। तो इसका मतलब रेट की यूनिट क्या हो जाएगी, mole per litre per unit time. अब पर यूनिट टाइम में कुछ भी आ सकता है, second, hour, minute, anything, okay. चलो तो यहाँ पर मुझे क्या पता चला कि मैम ये जो रेट दिख रहा है ना मुझे, इस रेट की यूनिट क्या है मैम, रेट की यूनिट है मोल पर लीटर पर टाइम, ठीक है। रही बात इस कॉन्सेंट्रेशन की, तो कॉन्सेंट्रेशन की यूनिट क्या होती है बेटा, मोल पर लीटर होती है। यस और नो, फाइन। अब मुझे तो ना मैम रेट कांस्टेंट यानी के की यूनिट बतानी थी, अब क्या क्या बताया जा रहा है वो बताओ ना सीधा। देख के जो है ये क्या होगा, ये होगा रेट डिवाइडेड बाई ए की पावर कितनी मेरा पुत्र, एन। अब देख रेट की यूनिट क्या है, मोल पर लीटर पर टाइम, या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं mole per litre time inverse, ऐसे लिख लेते हैं इसको, ठीक है। वैसे ही अगर हम ए की बात करें तो ए की यूनिट क्या थी बेटा, मोल पर लीटर थी, राइट। तो अब अगर मैं खाली यूनिट लिखूं तो ऊपर वाले की जो यूनिट है वो क्या आएगी, वो आएगी मोल पर लीटर पर यूनिट टाइम, ठीक है। वही जो नीचे दिया हुआ है पुत्र, नीचे, अब देख नीचे तो एक ही पावर एन है ना, तो यूनिट भी क्या होगी भाई, यूनिट भी मोल पर लीटर की पावर एन हो जाएगी। तो मतलब नीचे वाले की यूनिट क्या हुई, मोल पर लीटर की पावर कितनी, एन, ठीक है। तो यहाँ से के क्या हो जाएगा, देख अब यहाँ पर सपोज अगर पावर वन है तो देखिए बेस सेम है, तो ये जब ऊपर जाएगा तो पावर्स क्या कर जाएँगी, सब्ट्रैक्ट कर जाएँगी, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा पुत्र, यहाँ हो जाएगा मोल पर लीटर की जो पावर है one minus N into time की पावर कितनी, minus one. Am I clear everyone? ठीक है जी। अच्छा, अब ये टाइम अगर सेकंड में है तो ओवरऑल यूनिट क्या आ जाएगी बेटा, मोल पर लीटर की पावर वन माइनस एन सेकंड की पावर माइनस वन, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ पर आइए फटाफट से, ये तो आपने एक चीज सीखी है। अब इसके बाद आपका जो एन है ये क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है। यहाँ पर एन क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है, ठीक है। तो सपोज हमारा जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, क्या है पुत्र, जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में क्या होता है राजे, एन की वैल्यू जीरो हो जाती है। यस और नो? यस मैम। तो यहाँ पर एन को क्या पुट कर देंगे, जीरो पुट कर देंगे भाई। तो क्या हो जाएगी यूनिट, मोल पर लीटर की पावर क्या हो जाएगी मेरा बता, वन माइनस जीरो और सेकंड की पावर माइनस वन। तो क्या यूनिट आ गई, मोल पर लीटर पर सेकंड। तो इसका मतलब क्या कि भाई जीरो ऑर्डर के लिए जो रेट होता है और जो रेट कांस्टेंट होता है उन दोनों की यूनिट क्या आती है, सेम आती है, ठीक है। चल इसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं किसके लिए बेटा, similarly for first order reaction. First order reaction में यूनिट क्या होगी मेरा पत्थर, के की, ये हो जाएगा मोल पर लीटर की पावर एन माइनस वन था बेटा, तो वन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, राइट। और यहाँ क्या आ जाएगा, सेकंड इनवर्स। अब देख अगर किसी की भी पावर जीरो होती है, सपोज एक्स की पावर जीरो है तो वो वन के इक्वल होता है, तो ये पूरी टर्म वन के इक्वल हो जाएगी। तो मतलब यहाँ पर यूनिट क्या आ गई, सेकंड इनवर्स। अब बहुत सारे केसेस में ना वो हमें रेट कांस्टेंट दे देगा और हमें पता नहीं होगा ऑर्डर क्या है, राइट। तो तू देखेगा कि अगर रेट कांस्टेंट की जो यूनिट है अगर सेकंड इनवर्स है तो मतलब तेरा रिएक्शन क्या है, फर्स्ट ऑर्डर का है। तो इसलिए यूनिट हमें सिखानी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसीलिए मैंने फटाफट से डेमोन्स्ट्रेट कर दी, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं पुत्र जी, लेट्स मूव अहेड।
स्टार्ट करते हैं विद द क्वेश्चंस। जितना भी मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया है उससे हमारे मेजॉरिटी ऑफ जो क्वेश्चंस है कम से कम दस अभी बन जाएँगे, फिर जब नए कॉन्सेप्ट की रिक्वायरमेंट होगी मैं वहाँ बताती जाऊँगी, ठीक है। चलो, सो क्वेश्चन है from the rate expression for the following reaction determine the order of reaction and determine the dimensions of rate constant. Dimensions का मतलब क्या है पुत्र? सीधा सीधा है कि आपको रेट कांस्टेंट की क्या निकालनी है, यूनिट निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहला उठाते हैं बेटा जी द नंबर वन। सबसे पहला क्या है कि भाई रेट क्या है, के इंटू एनओ की कॉन्सेंट्रेशन की पावर टू, फाइन। तो यहाँ से मुझे क्या दिख रहा है भाई, ऑर्डर कितना है, ऑर्डर जो बेटा कॉन्सेंट्रेशन की पावर है वही होता है। तो ऑर्डर कितना है यहाँ पे, ऑर्डर, ऑर्डर तो बेटा जी टू है, क्लियर। फिर मुझे क्या बतानी है बेटा, मुझे यूनिट बतानी है। तो मैंने अभी अभी सिखाई, जो के होता है के, उसकी यूनिट का जनरल फॉर्मूला क्या होता है बेटा, ये होता है मोल पर लीटर की, ध्यान से देखो पावर कितनी लगाई थी, वन माइनस एन, ठीक है। अब यहाँ पर इसने मेंशन नहीं किया है तो मान लो कि भाई टाइम की यूनिट क्या है, सेकंड ही है, तो क्या आ गया, सेकंड की पावर माइनस वन, ठीक है, राइट। चलो तो अब सेकंड ऑर्डर है, हमको के बताना है, तो क्या होगा, के मोल पर लीटर में एन को क्या पुट कर दोगे बेटा, टू, और क्या आ जाएगा मेरा पुत्र, सेकंड इनवर्स। क्या आ जाएगा जी, सेकंड इनवर्स, ठीक है जी। तो क्या आ गया, मोल पर लीटर की power minus one second inverse, तो ये आ जाएगा mole inverse litre second inverse. Am I clear everyone? ठीक है, चलिए अब आते हैं सेकंड पार्ट पे भाई। सेकंड पार्ट क्या दिख रहा है आपको? सेकंड पार्ट दिख रहा है रेट किसके इक्वल है राजे, K into concentration of H two O two into I minus, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं दोनों रिएक्टेंट देखूँ, दोनों की पावर वन वन है, अगर कुछ भी नहीं है तो पावर क्या होती है भाई, वन होती है, मतलब इसकी पावर भी वन है, इसकी पावर भी वन है, तो ये भी क्या हो जाएगा बेटा हमारा ऑर्डर, सेकेंड ऑर्डर हो जाएगा, मतलब एन की वैल्यू क्या हो गई, टू हो गई। तो बेटा मतलब यहाँ पर जो यूनिट आई है और वहाँ पर जो यूनिट आएगी वो सेम आएगी, तो डायरेक्ट लिख दो के की यूनिट क्या हो जाएगी भाई, mole inverse litre second inverse. Am I clear everyone? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं भाई, लेट्स मूव अहेड।
थर्ड पार्ट पे आता है। थर्ड पार्ट क्या है कि जो रेट है पुत्र जी, रेट वो है K into concentration of C H three C H O की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। तो जो पावर है वही क्या है, ऑर्डर है। तो मतलब यहाँ पर अपना ऑर्डर कितना आ रहा है पुत्र, ऑर्डर ऑर्डर टू आ रहा है, ठीक है। वही अगर हमें यूनिट निकालनी है तो भाई अब यहाँ पर एन को क्या पुट कर दो, थ्री बाई टू पुट कर दो, फाइन। तो के क्या यूनिट क्या हो जाएगी बेटा, ये हो जाएगी mole per litre into one minus three by two second inverse, ठीक है। अब देख one minus three by two है तो माइनस वन बाई टू आ जाएगा, तो ये हो गया मोल पर लीटर की पावर कितनी, minus one by two second inverse. Solve करोगे तो मोल की power minus one by two, litre की पावर वन बाई टू और सेकेंड की पावर माइनस वन, ठीक है जी। तो ये क्या आ गया, अपनी यूनिट निकल के आ गई किसकी, रेट कांस्टेंट की। आगे बढ़े भाई, ठीक है। अब आ जाते हैं किस पर बेटा, लास्ट पार्ट पे। लास्ट तो हमको दिख ही रहा है फर्स्ट ऑर्डर है, क्यों, क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ नहीं, खाली वन पावर दिख रही है। तो लास्ट पार्ट पर आ जाते हैं जी। ये क्या है, rate is equals to K into concentration of C two H five C L. Clear है जी। तो क्या है अपना ऑर्डर यहाँ पे, ऑर्डर ऑर्डर वन है, फाइन। तो के की यूनिट निकालते टाइम एन को क्या पुट कर दोगे आप, वन पुट कर दो, जीरो वन पुट कर दोगे तो ये हो जाएगा मोल पर लीटर की power one minus one second inverse. अब देख वन माइनस वन तो जीरो होता है, तो क्या आ जाएगी यूनिट, सेकेंड इनवर्स, फाइन। तो इस तरीके से एक नंबर में आ सकता है भाई ये, फाइन। हो सकता है एमसीक्यू में दे दे या इन जनरल भी दे सकता है। एमसीक्यू में ये दे सकता है कि बताओ in which of the following reaction the order is said to be one two three four, ऐसे पूछ सकता है। या फिर एक रिएक्शन की रेट लॉ की एक्सप्रेशन दे सकता है और उसकी यूनिट्स ऑप्शंस में पूछ सकता है। तो ये डेफिनेटली भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फाइन। तो पहले ही लगा देती हूँ, इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है एक नंबर में, ठीक है जी। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये दो नंबर में आ सकता है। कितने में आ सकता है, दो नंबर में। दो नंबर मतलब वेरी शॉर्ट आंसर टाइप्स में ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। क्या है क्वेश्चन, ध्यान से देखते हैं भाई। क्वेश्चन है कि अपने पास एक रिएक्शन है, फाइन। इस रिएक्शन की एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड रेट लॉ की इक्वेशन है, बहुत बढ़िया। और हमारे पास इसी रिएक्शन का क्या है, रेट कांस्टेंट है। हमें क्या करना है बेटा, हमें निकालना है initial rate of the reaction when the concentration of A and B is इतना, ठीक है, इसके बाद ये बोल रहा है हमें इसके बाद क्या करना है, कैलकुलेट करना है रेट ऑफ रिएक्शन कब, जब ए की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो रिड्यूस होके कितनी हो जा रही है, 0.04 हो जा रही है। बहुत सिंपल है, तुमको सेकंड पार्ट का कोई अता पता नहीं है, लेकिन फर्स्ट पार्ट जो है वो तुम्हें समझ आ रहा है कि तुम्हें क्या निकालना है। तुम्हें ए और बी की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है, रेट का एक्सप्रेशन दे रखा है, रेट कांस्टेंट दे रखा है, तुमको क्या निकालना है, रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है। तो ये पार्ट तो मेरे को बहुत समझ में आ रहा है मैम। पहला पार्ट तो मैम मैं बहुत मस्त तरीके से बना सकता हूँ, ठीक है। क्या करना है फर्स्ट पार्ट में मैम? फर्स्ट पार्ट में मेरे को रेट दे रखा है K into A into B की पावर टू, ठीक है। यहाँ पे मैम मेरे को के की वैल्यू क्या दे रखी है, ये दे रखी है टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, मोल की पावर माइनस टू, लीटर की पावर टू, सेकेंड की पावर माइनस वन, ठीक है। इसके बाद इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है राजे ए की, कितनी दे रखी है ए की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, ये दे रखी है 0.1 मोल, ओके जी। और बी की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कितनी दे रखी है मेरा पुत्र, ये दे रखी है 0.2 मोल पर लीटर, ठीक है। चलो अब क्या करें, इन सबके एक्सप्रेशंस में पुट कर दे वैल्यूज, है ना। तो यहाँ पर रेट दूसरी चीज दिख रही है, पुट करेंगे तो ये हो जाएगा 0.1 मोल पर लीटर इंटू 0.2 मोल पर लीटर का स्क्वायर, ठीक है, राइट। चलो अब देखो यहाँ पर मोल पर लीटर का स्क्वायर है, यहाँ पर एक मोल पर लीटर है, तो यहाँ से मोल इनवर्स लीटर स्क्वायर एक तो कैंसिल ही हो जाएगा, तो एक मोल पर लीटर बचेगा और एक सेकंड इनवर्स बचेगा। तो ओवरऑल यूनिट क्या आएगी बेटा, ओवरऑल यूनिट आएगी मोल पर लीटर सेकंड इनवर्स, ठीक है। अब इसको जरा मल्टीप्लाई कर लेते हैं भाई, यह है टू इंटू टेन की power minus six into zero point one है, इंटू अब जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर है तो zero point two into zero point two कर दिया। अब zero point one into zero point two into zero point two, तो ये हो जाएगा बेटा फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, राइट। इधर है टू, इधर है टेन की पावर माइनस सिक्स, तो ये कितना आ जाएगा राजे, ये आ जाएगा एट इंटू टेन की power minus nine mole per litre per second, ठीक है जी, राइट। क्या आ जाएगा, एट इंटू टेन की power minus nine mole per litre per second. Fine. चलिए अब आ जाते हैं बेटा जी इसी के ही सेकंड पार्ट पर। तो देख सेकंड पार्ट में ये बोल रहा है कि भाई हमें तब निकालना है रिएक्शन का रेट जब ए की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो रिड्यूस होके कितनी हो चुकी है, 0.06 हो चुकी है। तो इस बात में थोड़ा सा हमारा स्टोशियोमेट्री का कॉन्सेप्ट लगेगा। देख ए जो है वो दो बी के साथ कंबाइन करता है और कंबाइन करके क्या बनाता है, ए टू बी बनाता है। एम आई क्लियर? ठीक है, चल यहाँ पर बच्चे ध्यान से सुन, ए की जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है कितनी है बेटा, 0.1 है। फाइन। सपोज कोई टाइम टी आया जिसपे हमें रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है, उस पर जो ए की कॉन्सेंट्रेशन है वो रिड्यूस होके कितनी हो चुकी है, 0.06 हो चुकी है। ठीक है, तो मतलब 0.1 में से सपोज कुछ एक्स रिएक्ट करा है, कितना रिएक्ट करा है पुत्र, एक्स रिएक्ट करा है, इसको जो है हमने गलत लिख दिया, इसको टू ए प्लस बी लिख लो, ठीक है, हाँ चलो। अब यहाँ पर बेटा सपोज इसका एक्स रिएक्ट करा है, तो जब ये एक्स रिएक्ट कर गया ना तो उसके बाद बचा हुआ कितना है, 0.06 है। तो बताइए एक्स कितना होगा, सिंपल सी बात है भाई, 0.1 माइनस एक्स कितना है, 0.06 है, तो एक्स क्या हो जाएगा, 0.1 माइनस 0.06 बेटा बोलो, यानी कितना, 0.04। तो मतलब कितना ए रिएक्ट करा है भाई, कितना ए रिएक्ट करा है, ध्यान से देखो, 0.04 रिएक्ट करा है। ये बात सबको समझ में आ गई, ठीक है। चल अब बेटा बी की जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है वो हमें दी गई है कितनी, 0.2। लेकिन एक चीज है भाई कि अगर ए का दो मोल रिएक्ट करता है तो बी का एक रिएक्ट करता है, मतलब बी का जो नंबर ऑफ मोल है वो हमेशा ए से आधा रिएक्ट करता है। तो अगर ए का 0.04 रिएक्ट करा है ना तो बी का इसका आधा रिएक्ट करेगा, यानी कितना, 0.02। क्लियर है भाई, ठीक है जी। क्या करेगा, आधा रिएक्ट करेगा। तो अब बताओ कितना मोल जो है वो हमारे बी का बच जाएगा बेटा, क्या करोगे तुम, तुम जो है 0.2 माइनस 0.02 कर दोगे तो कितना आ जाएगा बेटा, 0.18 मोल आ जाएगा। कितना आ जाएगा बेटा, 0.18 मोल आ जाएगा। तो अब तुम्हारे पास क्या आ गए हैं राजे, तुम्हारे पास मोल्स या ये बोल दो कॉन्सेंट्रेशंस आ गई हैं, किसकी, ए और बी की, जो बेटा हमारी अब बची हुई है। फाइन। तो अब हमें क्या करना है, हमें अब रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है। फाइन। जब इनिशियल रेट निकालना था तब इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन पुट करी थी, अब जब इस टाइम टी पर हमें रेट निकालना है तो इस टाइम टी पर अब जो ए और बी की कॉन्सेंट्रेशन बची है हम वो पुट करेंगे। क्लियर है, राइट। तो क्या आएगा बेटा रेट ऑफ रिएक्शन, पुट कर दो एक्सप्रेशन में, के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन इंटू बी की कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर, ठीक है। तो के को पुट करेंगे राजे, के कितना है अपना यहाँ पर, के is basically two into ten की power minus six, right, into A कितना है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स है, राइट, फाइन, ओके। बी कितना है, जीरो पॉइंट वन एट का स्क्वायर है, ओके। तो अगर हम यूनिट की बात करें तो देखो यूनिट तो यही वाली आएगी, क्या, मोल पर लीटर पर सेकंड, क्योंकि रेट की यूनिट हमेशा क्या आती है, मोल पर लीटर पर सेकंड ही आती है, फाइन। और अगर आप इसको कंप्लीटली सॉल्व करेंगे तो ये two point eight nine into ten की power minus nine mole पर लीटर पर सेकेंड आ जाएगा, ठीक है। एग्जैक्ट वैल्यू बता रही हूँ, आप जो है इसको एक बार सॉल्व करके देख सकते हैं। Am I clear everybody? Three point eight nine into ten की power minus nine mole पर लीटर पर सेकेंड आ जाएगा, ठीक है जी। आगे बढ़े, फाइन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इजी पीजू सा क्वेश्चन है, ठीक है, कोई इसमें दिमाग इतना लगेगा नहीं। क्वेश्चन है कि भाई हमें जो है डिकम्पोजिशन दी गई है किसकी, एन एच थ्री की प्लैटिनियम के सरफेस पर, और ये बताया गया है कि ये जो डिकम्पोजिशन है वो एक जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है। कैसे होती है डिकम्पोजिशन अमोनिया की बेटा? जब भी अमोनिया डिकम्पोज करता है मेरा पुत्र, क्या देता है वो, एन टू गैस देता है प्लस थ्री एच टू गैस देता है। तो ये क्या है, ये रिएक्शन है for the decomposition of ammonia. क्या बोला गया है कि एक जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, पहली बात तो, राइट। दूसरा ये बोल रहा है कि बताओ रेट ऑफ प्रोडक्शन ऑफ हमारा N2 और H2 क्या होगा अगर इस रिएक्शन का जो रेट कांस्टेंट है वो two point five into ten की power minus four mole inverse litre second inverse है। बहुत सिंपल है। देख अगर हम बात करें बेटा जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए, किसके लिए बेटा, फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन, है ना, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में पुत्र रेट क्या होता है बेटा, के इंटू सपोज अमोनिया हमारा रिएक्टेंट है, उसकी पावर जीरो, तो इसका मतलब जो रेट है जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए वो रेट कांस्टेंट के बराबर हो जाएगा। और रेट कांस्टेंट हमें कितना दिया गया है बेटा, ये दिया गया है टू पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus four mole inverse litre second inverse. Am I clear everybody? ठीक है, राइट। क्या दिया गया है, मोल पर लीटर सेकेंड इनवर्स। यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग एरर कर रखी है, so mole per litre second inverse आएगा। अब यहाँ पर मेरा बेटा तेरे पास रेट आ चुका है और तेरे को क्या निकालना है, rate of production. Rate of production मतलब rate of appearance of product. तो याद कर, रेट ऑफ रिएक्शन और rate of appearance of product का क्या रिलेशन था पुत्र? हमारा रिलेशन था कि जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा किसके इक्वल होगा बेटा, ये इक्वल होगा del N two by del T और इक्वल होगा plus one by three del H two by del T, ठीक है, राइट। याद है अभी सिखाया था ये, फाइन। अब तुझे क्या निकालना है, rate of appearance of N two निकालना है, राइट, या rate of production of N two निकालना है, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो रेट ऑफ रिएक्शन कितना है बेटा, 2.5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर है। यही क्या है मेरा del N two by del T, और ये फर्दर इक्वल है किसके, one by three del H two by del T, ठीक है, राइट। अब देख, बता मेरे को rate of production of N two क्या होगा बेटा, rate of production of N two क्या होगा बेटा, बहुत सिंपल है मेरा बेटा, ये हो जाएगा del N two by N T, right. और ये जो है किसके बराबर दे रखा है बेटा, ये दे रखा है अपना 2.5 इंटू टेन की पावर माइनस पंद्रह मोल पर लीटर पर सेकेंड, क्लियर है। वही अगर मैं बात करूं किसकी बेटा, रेट ऑफ प्रोडक्शन किसका मेरा बच्चा, H2 का, तो तेरा क्या होगा rate of production of H2, ये होगा del concentration of H2 by del T, मतलब ये वाली चीज होगी केवल, ठीक है। तो अगर तुझे इस चीज की वैल्यू निकालनी है तो तू क्या कर सकता है बेटा, 3 को रेट ऑफ रिएक्शन से मल्टीप्लाई कर सकता है, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 3 इंटू 2.5 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, तो ये क्या आ जाएगा बेटा, 7.5 mole per litre second inverse. Am I clear everybody? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये 3 या 2 नंबर में आ सकता है क्वेश्चन। एम आई क्लियर? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट तो देखो आसान सा क्वेश्चन है।
ये बोल रहा है क्या कि डीकम्पोजिशन हो रही है डाइमिथाइल ईथर की और उससे जो है हमारा मीथेन बन रहा है, H2 बन रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड बन रहा है। और ये जो हमारा रिएक्शन है, इस रिएक्शन की रेट का एक्सप्रेशन जो हमने एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन करा है वो ये वाला है। ठीक है भाई, अब रेट ऑफ रिएक्शन जो है is followed by increase in pressure in a closed vessel so that the expression of rate in terms of partial pressure is comes out to be this. ये बोल रहा है कि भाई रेट जो है ना वो हमने कॉन्सेंट्रेशन की बजाय पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में जो है निकाला है। रेट आप जो है रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन की टर्म्स में दे सकते हो या पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में दे सकते हो। तो ऊपर उसने कॉन्सेंट्रेशन की टर्म्स में दिया था, नीचे किसकी टर्म्स में दे दिया, पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में दे दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइन। ये बोल रहा है कि अगर हम पार्शियल प्रेशर को बार में मेजर कर रहे हैं और टाइम को हम मिनट्स में मेजर कर रहे हैं, तो आप बताइए कि जो यूनिट है रेट की और रेट कांस्टेंट की क्या होगी। बहुत सिंपल है, आ जाओ। देख बेटा, अगर अपन बात कर रहे हैं ना किसकी, रेट की, तो रेट अगर तू पार्शियल प्रेशर ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के टर्म्स में बताता है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई रिएक्शन है ए चेंजेस इनटू बी, ठीक है, ये कोई भी हमारे पास आर्बिट्रेरी एक रिएक्शन है, फाइन। अब इस रिएक्शन में मेरे को सपोज पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में रेट ऑफ रिएक्शन बताना है, तो तू क्या लिख सकता है बेटा, तू लिख सकता है change in partial pressure of A divided by del T. Am I clear? तो पार्शियल प्रेशर की टर्म्स में अगर तू लिख रहा है तो ऊपर अगर जो यूनिट है वो बार है और नीचे अगर मिनट है तो मतलब रेट की यूनिट क्या आएगी बेटा, बार पर मिनट आ जाएगी। बोल क्या आ जाएगी यूनिट, बार पर मिनट आ जाएगी, ठीक है जी, राइट। तो अब सिमिलरली यहाँ पर हमें रेट दे रखा है, तो यहाँ पर रेट की यूनिट क्या होगी पुत्र, वही हो जाएगी बार पर मिनट। और ये रेट है किसके, ये है K into concentration partial pressure of C H three O C H three की पावर कितनी, थ्री बाई टू। तो के क्या हो जाएगा बेटा, के हो जाएगा rate divided by partial pressure of C H three O C H three की यूनिट कितनी, थ्री बाई टू, ठीक है। अब पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में जो हमने रेट की यूनिट निकाली है कितनी आई है बेटा, बार पर मिनट आई है। तो न्यूमरेटर में तो क्या आ जाएगा, बार पर मिनट आ जाएगा, ठीक है। नीचे देख पार्शियल प्रेशर है, तो पार्शियल प्रेशर यूनिट क्या होती है, बार होती है, तो ये क्या है, बार की पावर थ्री बाई टू। अब देख ऊपर बार की पावर वन है, नीचे थ्री बाई टू है, बेस सेम है तो ऊपर जाके पावर क्या हो जाएगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, राइट। तो क्या आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा बार की power one minus three by two minute inverse, ठीक है। अब one minus three by two क्या होता है, माइनस वन बाई टू हो जाएगा भाई। तो क्या आ गई यूनिट, बार की माइनस वन बाई टू और मिनट की minus one. Am I clear everyone? ठीक है, तो इस तरीके से अगर पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में भी रेट आए या रेट कांस्टेंट आए तो आप बता सकते हैं, सबको समझ आ गया होगा I hope, ठीक है। ओके, सो बार की पावर वन माइनस टू और मिनट की माइनस वन हो जाएगी। अब आ जाते हैं पुत्र जी नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। इजी पीजी सा क्वेश्चन है ये भी। क्या है ये क्वेश्चन, ये बोल रहा है हमें बताने हैं वो सारे फैक्टर्स जो क्या करते हैं राजे, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन को इफेक्ट करते हैं। तो बेटा याद रखना जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है वो छह फैक्टर से इफेक्ट होता है। ये चारे सारे के सारे फैक्टर्स ncert ने मेंशन करे हुए हैं। सबसे पहला फैक्टर जो है वो है नेचर ऑफ रिएक्शन। क्या है भाई, नेचर ऑफ रिएक्शन। यूजुअली क्या होता है कि भाई आपका जो भी रिएक्शन है उसमें जो रिएक्टेंट्स है अगर वो आयनिक रिएक्शन कर रहे हैं तो उस रिएक्शन का रेट फास्ट होता है, राइट right? क्योंकि आयनिक रिएक्शंस में बेटा कोई बॉन्ड मेकिंग ब्रेकिंग नहीं होती, इसलिए आयनिक रिएक्शंस की एक्टिवेशन एनर्जी बहुत कम होती है, तो मतलब उनका जो रेट होता है वो बहुत फास्ट होता है, ठीक है। तो अगर आपके रिएक्टेंट आयनिक है तो उनका रेट डेफिनेटली ज्यादा होगा किनके कंपैरिजन में, उन रिएक्टेंट के कंपैरिजन में जिनके अंदर क्या एग्जिस्ट करती है, कोवेलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट करती है। तो पहला फैक्टर जो रेट ऑफ रिएक्शन को इफेक्ट करता है वो क्या होगा मेरा बेटा, आपका नेचर ऑफ रिएक्टेंट। अगर आयनिक रिएक्टेंट है तो जल्दी रिएक्ट करेगा, कोवेलेंट है तो धीरे रिएक्ट करेगा, फाइन। उसके बाद आ जाते हैं बेटा नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, सरफेस एरिया। यूजुअली क्या होता है बेटा, अगर हमारे रिएक्टेंट का जो सरफेस एरिया है वो बढ़ता है तो बेटा उसका जो रिएक्शन को करवाने का, देख अब रिएक्टेंट का सरफेस एरिया तेरा बढ़ गया है ना, अगर पहले इतना रिएक्टेंट था तो इतना सा ही रिएक्ट कर पा रहा था, अब इतना सारा जो है रिएक्टेंट क्या कर रहा है, रिएक्ट कर पा रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा भाई, यहाँ पर हमारा रेट ऑफ रिएक्शन क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा। क्या करेगा भाई, इंक्रीज करेगा। जितना ज्यादा सरफेस एरिया रिएक्टेंट का बढ़ता है रिएक्टेंट उतना ज्यादा रिएक्ट करता है, और जितना ज्यादा रिएक्टेंट रिएक्ट करता है उतना ज्यादा रेट ऑफ रिएक्शन होता है। उसके बाद क्या है, कैटलिस्ट। बेटा कैटलिस्ट क्या करता है, हमारी रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। अगर एक्टिवेशन एनर्जी कम हो जाती है तो डेफिनेटली रेट ऑफ रिएक्शन क्या करता है, इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा, रेडिएशन का एक्सपोजर। अगर आपने किसी रिएक्शन को लाइट की प्रेजेंस में कराया है तो जनरली वो जल्दी अकर करता है कंपैरेटिव टू द रिएक्शन जो डार्क में अकर कर रहा है।
राइट। तो रेडिएशन के एक्सपोजर से क्या होता है, रिएक्शन का रेट इंक्रीज कर जाता है, राइट। नेक्स्ट है टेम्परेचर। यूजुअली बेटा हमारा 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने से जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो ऑलमोस्ट डबल कर जाता है, ठीक है, राइट। तो क्या बोलोगे भाई, हमारा rate of reaction will increases on increase of temperature. एक रीजन तो आप ये बोल सकते हो कि टेम्परेचर कॉफिशिएंट वाला कॉन्सेप्ट होता है कि टेम्परेचर कॉफिशिएंट ऑलमोस्ट डबल हो जाता है 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने से। या फिर आप ये भी बोल सकते हो कि टेम्परेचर बढ़ाने से हमारे जो रिएक्टेंट्स है उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है, ज़्यादा रिएक्टेंट रिएक्ट करते हैं और रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है बेटा जो हमारे रिएक्शन के रेट को इफेक्ट करता है बेटा, वो है कॉन्सेंट्रेशन। अगर रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, ज्यादा रिएक्ट <coughs> ज्यादा रिएक्टेंट रिएक्ट कर पाएगा, और अगर ज्यादा रिएक्टेंट रिएक्ट कर पाएगा तो रेट ऑफ रिएक्शन अगेन क्या करेगा, बढ़ जाएगा। Am I clear everyone? Fine, चल आगे बढ़ते हैं भाई। अब ये देखो तुम्हारा आया हुआ है सीबीएसई में दो बार, फाइन, इंपॉर्टेंट है ये। क्या है क्वेश्चन? ये बोल रहा है कि एक रिएक्शन जो है वो सेकेंड ऑर्डर kinetics को ओबे करता है with respect to the reactant. How is the rate of reaction is affected if the concentration of reactant is पहला डबल, दूसरा रिड्यूस टू हाफ, ठीक है। अपने को नहीं पता कि भाई कौन सा रिएक्शन है, तो सपोज हम मान लेते हैं कि रिएक्शन क्या है, A is getting change into B, right. तो हमारा यहाँ पर रिएक्शन है A is getting change into B और उसका रेट क्या है बेटा, सपोज रेट है K into ए की पावर टू। अब ए की पावर टू क्यों करिए, क्योंकि इसने मेंशन करा है कि हमारा जो ए है उसके रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या है, टू है। Am I clear everyone? Okay. अब सपोज जो ये ए है उसकी जो मैंने कॉन्सेंट्रेशन है वो ए के बराबर मान ली, क्या मान ली, ए के बराबर मान ली, ठीक है। पहला केस लेते हैं, here concentration is doubled, ठीक है। यहां पर क्या करा गया है बेटा जी, कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर दिया गया है, फाइन। तो अगर कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर दिया गया है तो भाई अब ए जो है किसके इक्वल हो जाएगा, टू ए के इक्वल हो जाएगा, हाँ के ना बोलो, राइट। तो अब क्या हो जाएगा बेटा रेट, देख पहले तो क्या था, के इंटू ए का स्क्वायर था तो के ए स्क्वायर था। अब क्या होगा बेटा, के इंटू जो ए है उसकी कॉन्सेंट्रेशन तो क्या पुट कर देगा, इसका स्क्वायर पुट कर देगा, तो बाहर फोर आया, अंदर के ए स्क्वायर आ गया। पहले के ए था, के ए स्क्वायर था, अब फोर के ए स्क्वायर हो गया। मतलब रेट ऑफ रिएक्शन ए की कॉन्सेंट्रेशन को डबल करने से कितना आ गया बेटा, फोर टाइम्स आ गया। क्या आ गया मेरा पुत्र, फोर टाइम्स निकल के आ गया।
ठीक है जी, राइट। चलिए अब आ जाते हैं बेटा कहां पर, हमारे केस नंबर टू की तरफ। ओ भाई जादू जादू, चलो वापस आ जाओ भाई, अब क्या करें, करना पड़ता है, जादू ही हुआ था भाई, है। चलो आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्या है भाई, केस टू। ये क्या होगा बेटा, हेयर कॉन्सेंट्रेशन इज हाफ। तो हाफ का मतलब क्या है कि अब ए की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो चुकी है बेटा, ए बाई टू हो चुकी है। अगर ए थी पहले, अब क्या हो चुकी है, ए बाई टू हो चुकी है, राइट। तो यहां पर रेट क्या होगा भाई, रेट हो जाएगा के इंटू ए बाई टू का स्क्वायर, ठीक है। तो क्या आ जाएगा बेटा, वन बाई फोर बाहर आ जाएगा, अंदर क्या आ जाएगा, के स्क्वायर। तो मतलब अब जो हमारा रेट है वो क्या हो चुका है, ये तो हमारा इनिशियल रेट था, इस इनिशियल रेट का वन बाई फोर टाइम्स आया है हमारा, तो अब क्या हो चुका है, वन फोर्थ हो चुका है हमारा rate of reaction. Am I clear everyone? ठीक है जी, चलिए तो ये क्वेश्चन आया हुआ है। अब ये अगर आता है अब तो दो नंबर में आएगा, अगर अभी दे देता है एग्जामिनर तो दो मार्क्स में आ सकता है ये। एम आई क्लियर? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बेटा टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्या है, what is the effect of temperature on rate constant of reaction? How can this effect of temperature on rate constant can be represented quantitatively? पहली बात तो बेटा अगर वो तुमसे केवल और केवल इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पूछता है on rate constant of the reaction, तो याद रखना कि चाहे रेट कांस्टेंट हो चाहे रेट ऑफ रिएक्शन हो, सेम ही चीज है। तो जैसे टेम्परेचर बढ़ाने से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाता है, रेट कांस्टेंट भी बढ़ जाता है। ओके, यूजुअली हम पढ़ते हैं कि हमारा दस डिग्री राइज के लिए किसके अंदर, टेम्परेचर के अंदर रेट कांस्टेंट या rate of reaction almost double हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा जी, ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। एम आई क्लियर? ओके, अच्छा अब बेटा हमारा जो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर और रेट कांस्टेंट है वो क्वांटिटेटिवली अगर हमें कोई पूछता है कि एक्सप्रेस करना है तो फिर वो हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं बेटा, वो हम एक्सप्रेस करते हैं with the help of Arrhenius equation. Tension मत लो, ये इक्वेशन मैं अभी तुम्हें पढ़ाऊंगी, ठीक है। के रेट कांस्टेंट है, ए क्या है मेरा बेटा, आपका प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर है, या इसको हम अर्हेनियस कांस्टेंट या अर्हेनियस फैक्टर भी बोल देते हैं। ई एक्सपोनेंट है, ई ए एक्टिवेशन एनर्जी है, आर गैस कांस्टेंट है और टी क्या है, टेम्परेचर है। फाइन, अभी मैं ये आपको पढ़ाऊंगी थोड़ा बहुत डिटेल में, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई।
नेक्स्ट आ जाते हैं इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशंस। इनसे भी बहुत क्वेश्चंस आएंगे और अगर इनसे आते हैं तो तीन नंबर में आएंगे या पांच नंबर में आएंगे, दो से थोड़ी कम पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन थोड़े लंबे हैं। फाइन, तो इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशंस का हम कहाँ यूज करते हैं बेटा? वो क्या करेगा, वो तुमको किसी भी टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट निकलवा सकता है, ठीक है, टेम्परेचर नहीं टाइम पर। क्या कर सकता है वो, तुम्हें किसी भी टाइम पर रेट कांस्टेंट निकलवा सकता है। वो तुम्हें टाइम दे देगा, बोलेगा बता कि इस टाइम पे सपोज हमारे रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन इनिशियल से इतनी हो चुकी है, तो बता रेट कांस्टेंट क्या होगा। तो फिर वहां पे हमें कौन सी इक्वेशन यूज करनी पड़ती है बेटा, हमको यूज करनी पड़ती है इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन, राइट। तो इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन जो है हमें दो ऑर्डर्स के लिए पढ़नी है, एक हमें पढ़नी है फॉर जीरो ऑर्डर, दूसरी हमें पढ़नी है किसके लिए बेटा जी, फॉर फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है। तो सबसे पहले किसकी बात करेंगे बेटा, फॉर जीरो ऑर्डर। तो जीरो ऑर्डर के लिए इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन है AT is equals to A minus K T, ठीक है। यहां पर अब ये AT क्या है, what is this AT? AT है बेटा concentration of reactant left at time T, मतलब वो कॉन्सेंट्रेशन हमारे रिएक्टेंट की जो बची हुई है टाइम पीरियड टी पर, ठीक है। क्या है भाई ये कॉन्सेंट्रेशन है of reactant left at time T, ठीक है। वही अगर हम बात करें बेटा ए की, किसकी, ए की, या तो आप इसको ए ले लो या ए नॉट भी ले सकते हो, ठीक है। ए नॉट क्या है बेटा, हमारे रिएक्टेंट की इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, मतलब वो कॉन्सेंट्रेशन जो रिएक्टेंट की थी जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ था। क्लियर है? तो ये क्या होगी पुत्र हमारी, तुनक तुनक तुन तारा ता, मतलब इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। चलो अब बेटा के क्या है, के के हमारा रेट कांस्टेंट है जीरो ऑर्डर रिएक्शन का, क्लियर है जी। और बेटा जो टी है, टी ए क्या है, मतलब ही टाइम पीरियड, ठीक है, ये क्या है हमारा टाइम पीरियड, राइट। चलिए तो यहां पर हमारी ये जो इक्वेशन है हमारी कब यूज करी जाती है, जब हमारा जीरो ऑर्डर रिएक्शन होता है। वो क्या करेगा, वो तेरे को टाइम टी पर कॉन्सेंट्रेशन दे देगा, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन दे देगा, टाइम दे देगा और के पूछ लेगा। तो इक्वेशन यूज कर लियो भाई, सिंपल है, ठीक है। चल इसके बाद दूसरी चीज, दूसरी चीज है इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन, किसकी बेटा जी, फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन।
तो देख फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में बस ऊपर की इक्वेशन में तेरे को एल एन लगाना होता है, तो क्या होती है, L N A T equal to L N A naught minus क्या, माइनस के टी, ठीक है। तो एक तो ये फॉर्म है, है ना। दूसरी फॉर्म क्या है भाई कि अपन क्या कर रहे हैं, के टी को इधर ले जा रहे हैं और इधर क्या लिख रहे हैं, L N A naught minus L N A. अब L N A minus L N B क्या होता है, L N A by B होता है भाई, ठीक है जी। तो क्या होगा, K T equals to L N A naught by A T, ठीक है जी। अब एल एन को लॉग में कन्वर्ट करोगे तो two point three zero three से मल्टीप्लाई कर देते हो, तो क्या होगा भाई, एलविश भाई, ये होगा भाई K D equals to two point three zero three log A naught by A T. Clear है। और यहाँ से हमारा जो के है, के, के क्या आ जाएगा, two point three zero three by T log of A naught by A T. Am I clear everyone? Fine. तो ये इक्वेशन आ गई किसकी, फर्स्ट ऑर्डर की। बोलिए क्लियर है कि नहीं है भाई? फाइन। तो इक्वेशन जो न्यूमेरिकल्स में है वो यूजुअली यही वाली यूज होती है, ठीक है। और कहीं कहीं पर ग्राफ वाले क्वेश्चंस पे ये वाली भी हम यूज करेंगे, लेकिन ज्यादातर यही ही यूज करेंगे, है ना। अच्छा, अब इस इक्वेशन को एक और तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सपोज जब तुम्हारा इनिशियल टाइम था, टाइम जीरो था, तब ए की जो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन थी ए नॉट, वो सपोज कितनी थी, ए थी, ठीक है। अब सपोज टाइम टी पर तुम्हें कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, तो ये समझो कि ए में से अगर X concentration of reactant react कर गया तो जो बची हुई कॉन्सेंट्रेशन होगी वो क्या होगी, ए माइनस एक्स होगी ना बेटा, ठीक है। एक्स क्या है, एक्स वो कॉन्सेंट्रेशन है रिएक्टेंट की जो रिएक्ट कर गई। एक्स क्या है बेटा जी, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट रिएक्टेड, ठीक है। तो ए माइनस एक्स क्या है, बची हुई कॉन्सेंट्रेशन है एट टाइम टी। ये बच्चों को नहीं पता होता और वो गड़बड़ करते हैं, तो ये याद रखना, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं भाई क्वेश्चन पर, एकदम धुन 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 करके। फाइन, सबसे पहले आ रहे हैं हमारे क्वेश्चन नंबर एट्थ पर, इजी पीजी है। <coughs> चलो भाई आ जाओ, क्या है क्वेश्चन?
क्वेश्चन है हमारे पास क्या है, एक सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है which is the hydrolysis of ester, fine. और इस रिएक्शन में हमें क्या दिया गया है, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर एस्टर की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो दी गई है। अगर ये सूडो फर्स्ट ऑर्डर है तो डेफिनेटली इसी बात है कि रिएक्टेंट जो है हमारा वो फर्स्ट ऑर्डर kinetics को फॉलो करेगा। मतलब जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा ना, रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा बेटा, K into concentration of ester होगा। क्लियर है? तो हमें क्या करा गया है, हमको इनिशियल टाइम मतलब जब टाइम जीरो है उस पर कॉन्सेंट्रेशन दी गई है एस्टर की, 80 पे दी गई है सेकंड्स पर, 60 सेकंड्स पे दी गई है और 90 सेकंड्स पे दी गई है। <coughs> ठीक है मेरा बच्चा, फाइन, ओके। मेरे को लग रहा है यहाँ थोड़ा सा ना प्रिंटिंग एरर है भाई, I guess ये 80 तो हो नहीं सकता, दिस इज 30। ठीक है, इसको प्रिंटिंग एरर है, ठीक करो। 30, 60 और 90 आएगा। ठीक है, क्या आएगा, 30, 60 और 90 आएगा जी। फाइन, चलो अब क्या क्या दे रखा है भाई क्वेश्चन में। पहले तो ये बोल रहा है कि तुमको क्या निकालना है, तुमको एवरेज रेट निकालना है किस टाइम इंटरवल के अंदर बेटा, 30 से लेकर 60 सेकंड्स के अंदर। तो भाई बहुत सिंपल है, अगर हमको 30 से लेकर 60 सेकंड्स के बीच में एवरेज रेट निकालना है तो कुछ नहीं करना भाई, वही कर दो, फाइनल माइनस इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन और टाइम पीरियड को भी सब्ट्रैक्ट कर दो। <coughs> मतलब पहले पार्ट में क्या निकालना है बेटा जी, average rate, right. Minus sign हमेशा आता है, मैंने बताया था क्यों, क्योंकि रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में नेगेटिव आ जाएगा अगर माइनस साइन नहीं लगाएँगे, और रेट कभी भी नेगेटिव नहीं आता। तो यहाँ माइनस साइन लगाया, वहाँ पर क्या करेंगे बेटा जी, वहाँ हम करेंगे 0.7 माइनस 0.31, ठीक है जी। डिवाइड किससे करोगे, डिवाइड करोगे पुत्र जी 60 माइनस 30 से, ठीक है। ये फाइनल कॉन्सेंट्रेशन है 0.17 और इनिशियल कितनी है बेटा जी, 0.31 है। Am I clear everyone? Subtract करोगे राइट, तो क्या आ जाएगा, 0.14 के आसपास आ जाएगा। डिवाइड किससे कर रहे हो, 30 से डिवाइड कर रहे हो। इसको लिख सकते हो 14 डिवाइडेड बाई 30 इंटू 100, फाइन। सो ये आ जाएगा 14 बाई 3 इंटू 10 की पावर माइनस थ्री। जब इसको सॉल्व करोगे तो एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा 4.67 इंटू 10 की power minus three mole per litre per second. Am I clear everyone? Okay right. चलिए, तो क्या निकल गया अपना यहाँ पर, एवरेज रेट निकल गया, सिखाया था आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। <coughs> <coughs> आगे ये क्या बोल रहा है पुत्र? आगे ये बोल रहा है कि तुमको जो है इस सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट निकालना है, है ना। अब दिक्कत क्या है कि मैम हमको ना इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन तो दी है, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन एट टाइम टी हमको तीन अलग-अलग टाइम पे दी है। तो मैम ऐसे तो हमारे तीन अलग-अलग रेट कांस्टेंट आएँगे, हाँ आएँगे। तो मैम हम क्या करें फिर? बेटा तू उन तीनों का एवरेज ले। क्या ले उन तीनों का? एवरेज ले। एम आई क्लियर? ठीक है, तो सबसे पहले जो है हम सपोज ये लेके चलते हैं हमारा टेबल में पहले वाला। ओके, तो यहाँ पर सपोज हम पहला केस लेके चल रहे हैं। टाइम क्या है यहाँ पर? थर्टी सेकेंड है। देखो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन तो बेटा हर केस में फिक्स ही रहेगी। कितनी रहेगी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन बेटा? Zero point five five mole per litre. ठीक है, अच्छा यहाँ पर हमें कॉन्सेंट्रेशन जो है थर्टी सेकेंड्स पे यानी टाइम टी पर कितनी दे रखी है, ध्यान से देख बेटा, पहले केस में जीरो पॉइंट थ्री वन दे रखी है। कितनी दे रखी है मेरा पुत्र? जीरो पॉइंट थ्री वन दे रखी है। फाइन, चल अब देख फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, क्योंकि ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, हमको पता है क्या, for first order reaction, right, हमको पता है क्या भाई कि जो के होता है वो होता है two point three zero three by T log of A naught by A T, right, यही होता है जी। ठीक है, अब यहाँ पर ए नॉट को पुट करेंगे तो सपोज ये हमारा के वन है सपोज, तो ये होगा two point three zero three divided by T को क्या पुट कर दोगे भाई, थर्टी सेकेंड्स पुट कर दोगे, राइट। यहाँ आ जाएगा लॉग, ऊपर क्या है जीरो पॉइंट फाइव फाइव है, नीचे क्या है बेटा जीरो पॉइंट थ्री वन है। फाइन, अब जरा एक बार कैलकुलेटर की हेल्प से मैं इसको कैलकुलेट करती हूँ, आप भी स्क्रीन पॉज करके इसको कैलकुलेट करिए भाई। ठीक है जी, चलिए तो यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूँ ये है point five five divided by point three one. Okay जी, सो ये हो जाएगा two point three zero three divided by thirty Log of 1.774, ठीक है, राइट, ओके। तो यहाँ पर अगर मैं लॉग ऑफ ध्यान से देखूं 1.774 मैंने मेंशन कर रखा है, कितना है? 0.2489 है। कितना है बेटा? 0.2489 है। इनटू इसको क्या करोगे बेटा? 2.303 करोगे, डिवाइडेड बाय क्या कर दोगे जी? 30 कर दोगे। क्लियर है भाई? अब इसको सॉल्व कर लेते हैं जी फटाफट से। क्या आएगा जी? 2.303 मल्टीप्लाई बाय 2.2489, ठीक है जी, डिवाइडेड बाय क्या कर लिया? 30 कर लिया। तो ये जो है अपना आ जाएगा, अप्रोक्सीमेट बता रही हूँ, 1.91 इंटू 10 की पावर माइनस टू, राइट। और फर्स्ट ऑर्डर का है तो यूनिट क्या आ जाएगी पुत्र जी? Second inverse. क्लियर है? तो ये फर्स्ट केस में के वन आ गया है। वैसे ही क्या करेंगे बेटा, अब हम सेकंड केस में भी निकाल लेंगे। ओके, सो केस टू ले लो भाई। केस टू में क्या है, टाइम कितना है राजा? टाइम 60 है। टाइम कितना है? 60 सेकेंड है। तो यहाँ पर अगर अपन ए की बात करें तो ए कितना है राजे? वही है 0.44 मोल पर लीटर, फाइन। और यहाँ पर 60 सेकेंड पर कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.17 है पुत्र। कितनी है ए नॉट? 0.17 मोल पर लीटर, ठीक है। पुट करते हैं भाई इसको के टू के एक्सप्रेशन में। क्या होगा अपना के टू? के टू होगा 2.303 बाय 60 into log of 0.55 divided by 80 को पुट कर देंगे 0.17, ठीक है। अब एक बार जो है जरा इसको डिवाइड कर लेते हैं, 0.55 डिवाइडेड बाय 0.17, तो ये आ जाएगा कितना? Log of 3.235, right, is equals to क्या? 2.303 बाई 60, ठीक है जी। अब लॉग ऑफ 3.2 की वैल्यू हम लोगों को यहाँ दे रखी है, कितनी दे रखी है? 0.5098, ठीक है जी। क्या दे रखी है? 0.5098 इनटू क्या करेंगे बेटा? इनटू वही करेंगे, 2.303 डिवाइडेड बाय क्या? 60। क्लियर? तो ये क्या आ जाएगा बेटा? ये आ जाएगा 0.5098 मल्टीप्लाई बाय 2.303 डिवाइडेड बाय क्या बेटा? 60। तो ये आ जाएगा कितना अपना? 0.019 फाइव सिक्स आ रहा है, तो इसको ऐसा कर लो भाई one point nine six into ten की पावर माइनस टू सेकेंड इनवर्स ले लो। Am I clear everyone? ठीक है, चलो इसी के साथ साथ अब थर्ड केस लेते हैं भाई, थोड़ा से लंबे हैं क्वेश्चन बेटा, I can't help it, okay, fast forward कर लेना थोड़ा वीडियो, मेरी कोई गलती नहीं है बेटा, बहुत ज़्यादा लंबी है और एक एक वैल्यू उठा के आगे पुट करना पड़ा है तो मेरे को भी बहुत दिक्कत हो रही है। फाइन, तो थोड़ा सा आप जो है अगर वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर लोगे तो आप लोगों के लिए बेहतर रहेगा, है ना। फास्ट फॉरवर्ड एज इन कि आप स्पीड भी बढ़ा सकते हो या थोड़ा सा आगे भी कर सकते हो, फाइनल पेज तक भी आ सकते हो, ठीक है। चलो अब केस थ्री ले लेते हैं। यहाँ पे टाइम कितना है, नाइन्टी है और कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, zero point zero eight five. Fine, तो क्या बोलेंगे भाई, टाइम इज नाइन्टी सेकेंड, ए क्या है जी, ए बेटा जी, ए तो फिक्स है, कितना, zero point five five mole per litre, और कॉन्सेंट्रेशन एट टाइम टी क्या दे रखी है बेटा, zero point zero eight five दे रखी है। एम आई क्लियर? ठीक है जी। चलिए अब बेटा यहाँ पर के थ्री की अगर मैं बात करूं तो ये क्या होगा, two point three zero three divided by क्या, नाइन्टी इंटू लॉग ऑफ क्या होगा बेटा, लॉग होगा हमारा A naught by eighty. A naught कितना है यहाँ पर देखो बेटा, जीरो पॉइंट फाइव फाइव है, डिवाइडेड बाय zero point zero eight five हम करेंगे, ठीक है। तो zero point five five divided by zero point zero eight five अपन कर रहे हैं, तो ये आ जाएगा बेटा two point three zero three divided by ninety into log of six point four seven, ठीक है। और लॉग ऑफ सिक्स पॉइंट फोर सेवन मैंने यहाँ पर आपको सॉल्व करके दे रखा कितना है, जीरो पॉइंट एट वन है, ठीक है जी। तो क्या करते हो, जीरो पॉइंट एट वन को इधर पुट कर देंगे भाई, ठीक है। कितना सा पुट करना था बेटा जी, zero point eight one, fine. So into क्या कर देंगे, जीरो पॉइंट एट वन कर देंगे, क्लियर। तो two point three zero three into point eight one divided by ninety, two point three zero three multiply by point eight one divided by ninety, ठीक है। तो ये अप्रोक्सीमेट आ जाएगा अपना two point zero seven into ten की पावर माइनस टू सेकेंड इनवर्स, ठीक है जी। तो अब देखो के वैसे तो आसपास ही आया है, पहला दूसरा और तीसरा, लेकिन हमें क्या लेना है, इनका एवरेज लेना है, तो नीचे जगह नहीं है, ऊपर लिख देती हूँ यहीं पर, ठीक है जी। इधर आ जाओ ऊपर, फाइन। तो क्या होगा बेटा अपना एवरेज के, ये होगा K one plus K two plus K three divided by three, ठीक है पुत्र। तो क्या होगा, ये हो जाएगा one point nine one into ten की पावर माइनस टू प्लस दूसरा कितना आया था बेटा, दूसरा आया था अपना one point nine six into ten की पावर माइनस टू प्लस तीसरा क्या आया था बेटा, two point zero seven into ten की पावर माइनस टू। एवरेज लेना है तो तीन वैल्यूज है, तीनों को थ्री से डिवाइड कर दोगे, अप्रोक्सीमेट जो एवरेज है वो आएगा one point nine eight into ten की power minus two second inverse. Am I clear everyone? ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं towards the next question. Next question क्या है, ये बोल रहा है कि एक रिएक्शन है जो फर्स्ट ऑर्डर है ए के रिस्पेक्ट में और सेकंड ऑर्डर है बी के रिस्पेक्ट में। तो अगर मैं इस रिएक्शन का रेट का इक्वेशन लिखूं तो क्या होगा बेटा, रेट का इक्वेशन ये हो जाएगा के इंटू ए की पावर वन और बी की कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या आ जाएगा पुत्र जी, यहाँ पर टू आ जाएगा। एम आई क्लियर? ठीक है, क्या बोल रहा है, पहले तो भाई डिफरेंशियल रेट इक्वेशन लिखो। डिफरेंशियल रेट इक्वेशन का कुछ मतलब नहीं है बेटा भाई, तुम d x by d t लिख दो या फिर लिखना है तो d A by D T लिख दो, ठीक है, क्योंकि आपका minus d A by D T differential rate है ना, किसका, इस इक्वेशन के करस्पॉन्डिंग। ओके, तो ये डिफरेंशियल रेट इक्वेशन हो जाएगी, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, चलो उसके बाद नेक्स्ट पार्ट क्या है भाई, नेक्स्ट पार्ट है how is the rate affected on increasing the concentration of B three times. ठीक है, बहुत सिंपल है, एक काम कर ले तू ना, ए की जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको ए ले ले, फाइन, और जो बी की कॉन्सेंट्रेशन है उसको स्मॉल बी ले ले। तो ये जो तेरा रेट है क्या हो जाएगा, के ए बी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब सेकेंड पार्ट में ये क्या बोल रहा है, तेरी जो बी की कॉन्सेंट्रेशन है तूने थ्री टाइम्स कर दी है ना, तो मतलब अब जो तेरा बी है वो इनिशियल वाले की थ्री टाइम्स है, तो मतलब थ्री बी हो गई, राइट। तो अब अगर तू रेट निकालता है तो रेट क्या होगा बेटा, के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन तो वही है अभी भी, कितनी ए, बी की कितनी हो गई है बेटा थ्री बी। अब स्क्वायर करेगा तो नाइन आ जाएगा, नाइन को बाहर ले आ तो क्या हो गया बेटा, ये आ गया, राइट। अब ये के ए बी स्क्वायर क्या है भाई, ये के ए बी स्क्वायर है हमारा इनिशियल रेट ऑफ रिएक्शन। ठीक है जी, क्या है तेरा इनिशियल रेट ऑफ रिएक्शन। तो इनिशियल के कितने टाइम्स आ गया है, नाइन टाइम्स आ गया है, तो मतलब रेट ऑफ रिएक्शन क्या कर जाएगा बेटा, नाइन टाइम्स इंक्रीज कर जाएगा। एम आई क्लियर? ठीक है, चलो इसके बाद आ जाते हैं बेटा थर्ड पार्ट के ऊपर।
क्लियर है? थर्ड पार्ट में बेटा ये बोल रहा है कि ए और बी दोनों की कॉन्सेंट्रेशन को डबल कर दिया गया है, तो बताओ रेट ऑफ रिएक्शन का क्या होगा। देखो बहुत सिंपल है भाई, अब ए की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गई है, टू ए, बी की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गई है बेटा जी, टू बी। क्लियर है? तो रेट क्या होगा, रेट, रेट है K into concentration of A into B की कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर। ठीक है, तो क्या होगा, के, इसको तो टू ए पुट कर दोगे भाई, और ये क्या हो जाएगा, टू बी का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो टू इंटू फोर करोगे क्योंकि टू का स्क्वायर फोर होता है, राइट। तो फोर इंटू टू एट हो जाएगा, तो एट को बाहर लाओ भाई, क्या आ गया एट, के ए बी स्क्वायर। अब ये के ए बी स्क्वायर क्या है तेरा, इनिशियल रेट, मतलब अब जो रेट है वो एट टाइम्स हो जाएगा इनिशियल रेट के। ठीक है, तो क्या लिखोगे भाई, eight times increased. Am I clear everyone? ठीक है जी, आई होप सबको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं भाई, बहुत सिंपल सा था। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इजी पीजी क्वेश्चन है, परेशान नहीं होना ज्यादा, फाइन। चलो तो let's solve the next question right here. अब इस कॉन्सेंट्रेशन के लिए हमें क्या बोल रहा है बेटा इस क्वेश्चन में कि भाई यहाँ पर रिएक्शन हो रहा है ए और बी के बीच में। ठीक है, क्या हो रहा है, रिएक्शन हो रहा है ए और बी के बीच में। ये बोल रहा है कि जो इनिशियल रेट है ए और बी का वो मेजर करा गया है मेरा बच्चा डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशंस के करस्पॉन्डिंग। मतलब क्या, जब ए और बी की कॉन्सेंट्रेशन इतनी थी रेट इतना आया, बी की इतनी थी इतना आया, जब हमारी ए और बी की कॉन्सेंट्रेशन इतनी थी तो रेट कितना निकल के आया, इतना निकल के आया। Am I clear everyone? Okay, तो अब हमें क्या करना है, हमें इन सारे डेटा को यूज करके ऑर्डर बताना है रिएक्शन का, किस किस के रिस्पेक्ट में बेटा, ए के रिस्पेक्ट में और बी के रिस्पेक्ट में। इजी पीजी क्वेश्चन है, कोई दिक्कत की बात है नहीं। ठीक है, तो चल <clears throat> यहाँ पर सबसे पहले तो हम क्या मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि ए और बी के रिस्पेक्ट में जो ये रिएक्शन है उसका ऑर्डर ए है, स्मॉल ए और स्मॉल बी है। ठीक है, राइट। क्या मान लिया भाई अपन ने, मान लिया कि जो रेट है क्या है हमारे रिएक्शन का, के इंटू ए की concentration small A into B की कॉन्सेंट्रेशन कितनी पुत्र जी, small B. Am I clear? ठीक है, चल अब बेटा यहाँ पर फटाफट से हम जो है तीन केसेस लेते हैं। केस वन में क्या है कि ए और बी की कॉन्सेंट्रेशन इतनी है, तो इसको ले लिया सपोज मैंने आर वन, क्या होगा के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन पुट करी कितनी, 0.2 की पावर ए, और बी की पुट कर कितनी हो जाएगी, 0.3 की पावर स्मॉल बी। ठीक है जी, अब आ गए are to पर। Are to क्या है, K into zero point two की concentration small A into zero point one की कॉन्सेंट्रेशन स्मॉल बी ठीक है? थर्ड ले लिया भाई। आर थ्री क्या है? के इंटू कितनी है ए की कॉन्सेंट्रेशन बेटा ज़ीरो पॉइंट फोर है, उसकी पावर ए ले ली। और हमारा जो बी है, कितना है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है तो उसकी हमने पावर यहाँ पर बी ले ली। ठीक है जी? तो ये तीन रेट की इक्वेशंस आ गई हैं, है ना? इसको क्या ले ले? सपोज़ इक्वेशन नंबर वन ले ले, इसको ले ले टू, इसको क्या ले ले थ्री। तो जब भी ऐसा होता है ना भाई कि तेरे को डेटा दे रखा होता है, डेटा में तेरे को रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है मेरा बेटा, और उनके करस्पॉन्डिंग अलग अलग रेट्स दे रखे हैं, तो हमेशा तेरे को क्या करनी है, पहले जो रेट लॉ का एक्सप्रेशन होता है वो ले लेना है। अब इन रेट लॉ के एक्सप्रेशंस में से तेरे को दो एक्सप्रेशन ऐसे उठाने हैं जब तू उनको डिवाइड करे तो कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाए। तो ध्यान से देख, अगर तू इन दोनों को डिवाइड करता है तो k into zero point two की पावर ए कैंसिल हो जाएगा, हाँ के ना? हाँ, राइट। तो बेटा यहाँ पर अगर मैं करती हूँ डिवाइडिंग, क्या डिवाइडिंग किसको बेटा जी, वन को बाई टू, तो क्या आएगा पुत्र, ये आएगा R one divided by R two equal to K into zero point two की power small A into zero point three की power small B divided by क्या करेंगे पुत्र, के इंटू ज़ीरो पॉइंट टू की पावर स्मॉल ए और नीचे क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन की पावर स्मॉल बी। ठीक है, राइट। Are one are to को पुट कर सकता है, ये तेरा आर वन है, ये तेरा are to है, पुट कर दे, राइट। सो आर वन हो जाएगा five point zero seven into ten की power minus five divided by R two. R two कितना है ध्यान से देख, again five point zero seven into ten की पावर माइनस फाइव, फाइन। अब इस वाली चीज से ये वाली चीज कैंसिल हो रही है, तो क्या आ रहा है बेटा यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट थ्री की power B divided by zero point one की पावर बी। ठीक है, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना बेटा, zero point three divided by zero point one की होल पावर बी, या फिर काटेगा तो क्या बच जाएगा थ्री की पावर बी। क्या बचेगा बेटा, थ्री की power B. Am I clear? ठीक है, हाँ के ना, क्लियर है, ओके। तो यहाँ पर जब ये दोनों कटेंगे तो ये किसके इक्वल आएगा बेटा, वन के इक्वल आएगा। तो मतलब थ्री की पावर बी किसके इक्वल आया बेटा, वन के इक्वल आया है, फाइन। तो देयरफॉर क्या बोलोगे, थ्री की पावर बी किसके इक्वल आ गया, थ्री या फिर ये बोल वन के इक्वल आ गया। अब वन जो है क्या हो सकता है, थ्री की पावर जीरो हो सकता है, राइट। वन को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर जीरो लिख सकते हैं। तो देयरफॉर यहाँ से बी किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो। मतलब order of reaction with respect to B क्या आ जाएगा मेरा बेटा, जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है जी, तो क्या लिखेंगे भाई, therefore order of reaction with respect to reactant B क्या आ गया, जीरो आ गया। ठीक है, चल अब हम क्या करते हैं, अब हम और दो इक्वेशंस उठाते हैं पुत्र जी यहाँ पर। Fine, let's pick two more equations. Fine, दो और इक्वेशंस जो है हम उठा लेते हैं भाई। ओके चलो, तो सपोज यहाँ पर हमने जो है एक उठा ली क्या मेरा पुत्र, इक्वेशन लास्ट वाले के करस्पॉन्डिंग, मतलब 1.43 के करस्पॉन्डिंग। ठीक है, राइट। तो देख यहाँ पर क्या होगा, एक ये ले लिया, फाइन, और एक क्या करा भाई, एक जो है सपोज अपन ने ये ले लिया। ठीक है, राइट। तो क्या होगा भाई, आजा नेक्स्ट पेज पे आजा, डिवाइड थ्री बाई टू, है ना, मतलब आर थ्री को जो है are to से डिवाइड कर रहे हैं। आर थ्री की वैल्यू कितनी है बेटा, आर थ्री की वैल्यू है one point four three into ten की पावर माइनस फोर। क्या है बेटा, one point four three into ten की पावर माइनस फोर। ठीक है जी, राइट। चलो उसके बाद बेटा are to क्या है, are to है five point zero seven into ten की पावर माइनस फाइव। फाइन, सही हो जाएगा five point zero seven into ten की power minus five. Okay, equal to क्या रखोगे बेटा, आर थ्री देख किसके इक्वल है, आर थ्री इक्वल है के इंटू जीरो पॉइंट फोर की power A into zero point zero five की पावर बी। ठीक है, डिवाइड करेंगे इसको किससे बेटा, के से, राइट। और are to में क्या है, जीरो पॉइंट टू और जीरो पॉइंट वन, तो यहाँ आ जाएगा जीरो पॉइंट टू की पावर ए और यहाँ क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ आ जाएगा जीरो पॉइंट वन की पावर कितनी, बी। ठीक है, कितना है, जीरो पॉइंट वन की पावर बी है, पुट कर दिया। ठीक है, चल अब इधर आ भाई, डिवाइड करेंगे तो देख के से के कट लेगा, यहाँ पर क्या लिख सकता है? Zero point zero four divided by zero point zero two कर सकता है जी। इस पूरे की पावर क्या हो जाएगी? ए हो जाएगी। यहाँ पर आ जा, ये क्या है तेरा 0.05 है डिवाइडेड बाय क्या है? 0.1 है। अब भाई तू इसको क्यों ही डिवाइड करेगा, वैसे तो ये वन बाई टू आएगा, डिवाइड कर लेगा तो वन बाई टू आएगा, लेकिन भाई अपने को पता है कि जो बी है वो कितना है, बी तो जीरो है, तो किसी की भी पावर जीरो तो वन के इक्वल आ जाएगा, हाँ के ना। तो ये पूरा किसके इक्वल आ गया अपना, वन के इक्वल आ गया। इन टू इसको डिवाइड करेगा तो ये क्या आ जाएगा बेटा, टू, ठीक है। ये किसके इक्वल आ गया मेरा पुत्र जी, इसके इक्वल आ गया। फाइन। अब अपन क्या कर रहे हैं, अपन जो है 5.07 को डिवाइड कर लेते हैं किससे, 1.43 को डिवाइड कर लेते हैं किससे, 5.07 से, ठीक है। तो अप्रोक्सीमेटली जो है पुत्र ये कितना आ रहा है, 0.28 आ रहा है, क्लियर है भाई, ठीक है। तो 2 की पावर ए किसके इक्वल आ गया अप्रोक्सीमेटली पुत्र, 0.2 ए के। अब ऐसे तो ये सॉल्व होगा नहीं, तो क्या लोगे, दोनों साइड लॉग ले लोगे, ठीक है। तो क्या हो गया, लॉग 0.28, एक सेकेंड, यहाँ पर बेटा 10 की पावर माइनस टू भी तो होगा ना, वो हम भूल गए, 10 की पावर माइनस वन भी तो बचेगा ना ऊपर, गलती से मैम भूल गई। फोर है, नीचे 10 की पावर माइनस फाइव है, तो एक ऊपर भी जाएगा 10, तो ये इंटू टेन आएगा, तो ये 2.8 आएगा, इज इक्वल्स टू टू की पावर ए, ठीक है। दोनों साइड लॉग लोगे तो लॉग ऑफ 2.8 किसके इक्वल आ गया बेटा, ए लॉग 2 के, ठीक है जी। अब जरा सॉल्व कर लेते हैं लॉग 2.8 को, आपको क्वेश्चन में ये मिलेगा, ठीक है जी, लॉग ऑफ 2.8, हाँ जी, लॉग ऑफ 2.8, तो ये आएगा 0.447 के आसपास या फिर 0.5 के आसपास आ जाएगा। वैसे तो मैंने पीछे लिखा हुआ था, मैं भूल भी गई कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है, पर चलो कोई नहीं, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली किसके इक्वल आएगा, 0.447 के आसपास आ जाएगा, ठीक है, राइट। चलो, या फिर आप अप्रोक्सीमेटली इसको इतना ले सकते हैं, ए इंटू क्या आ गया, 0.3 आ गया पुत्र जी, ठीक है जी। अब ए क्या हो जाएगा, 0.45 को डिवाइड कर दो किससे, 0.3 से, फाइन। तो यहाँ पर 0.45 को डिवाइड करेंगे 0.3 से, तो अप्रोक्सीमेटली तो अप्रोक्सीमेटली कितना आ जाएगा भाई, अप्रोक्सीमेटली ये आ जाएगा बेटा 1.5, ठीक है जी, राइट। तो विद रिस्पेक्ट टू ए जो है ऑर्डर कितना आ रहा है 1.5, और विद रिस्पेक्ट टू बी क्या आ रहा है बेटा जी, 0, ठीक है जी, राइट। तो लिख लो यहाँ पर क्या होगा, order with respect to A 1.5 होगा। क्लियर है भाई, सिंपल सा क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं जी, let's move to the next question. थोड़े लंबे हैं बच्चा तो टाइम तो लग ही रहा है, कांट हेल्प इट, ओके। चलो अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की जो इक्वेशंस है ना, अब नेक्स्ट पेज पे ही बना लेते हैं फटाफट से, ओके। चलो तो यहाँ पर भाई पहला है हमारा कि इस क्वेश्चन के अंदर हमारा जो रिएक्शन है वो हमारी एक kinetics को ऑबे करता है, हमें नहीं पता वो क्या kinetics है, मतलब हमें ऑर्डर ही बताना है with respect to the reactant, right. और वहाँ पर हमें क्या कर रखा है, रिएक्टेंट्स की जो कॉन्सेंट्रेशन, अलग-अलग कॉन्सेंट्रेशन के करस्पॉन्डिंग हमें रेट ऑफ फॉर्मेशन दे रखा है डी का। अब देख rate of formation of D जो है वो रेट ऑफ रिएक्शन के बराबर ही होगा, ठीक है जी। तो इन शॉर्ट हमें क्या दे रखा है, रेट ऑफ रिएक्शन दे रखा है, ओके, राइट, फाइन। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर देखूँ रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, देख इस इक्वेशन के corresponding one by two minus D A by D T minus D B by D T, ठीक है, right, plus D C by D T और plus D D by D T. Am I clear? ठीक है, राइट। तो अपने को जो है यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है rate of formation of D के बराबर है। तो इन शॉर्ट ये जो हमें दे रखे हैं वो रेट ऑफ रिएक्शन ही दे रखे हैं, राइट। हमें क्या करना है भाई, रेट लॉ बताना है, मतलब ऑर्डर बताना है, और दूसरा हम लोगों को रेट कांस्टेंट भी बताना है। तो पहले तो भाई रेट लॉ के लिए ऑर्डर निकाल लेते हैं, ठीक है। चल, तो हमने माना कि हाइपोथेटिकल चल रहा है हिसाब किताब, और रेट जो है वो क्या है, के इंटू ए की पावर ए इंटू बी की पावर कितना है, बी है। ये मेरी रेट लॉ की इक्वेशन है, ठीक है। चल अब इस रेट लॉ की इक्वेशन में ये सारे केसेस ले लेते हैं, फाइन। तो पहला केस उठाते हैं भाई, क्या हो जाएगा पहले केस में बेटा, आर वन, आर वन अपने को दे रखा है कितना, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, Clear? क्या हो जाएगा बेटा ये? ये हो जाएगा इक्वल टू ए की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.1 की power small a into 0.1 which is the concentration, उसकी पावर क्या? Small b. Am I clear? ठीक है, फिर आ जाते हैं भाई are to पर। Are to क्या होगा भाई? Are to जो है अपना दे रखा है इन्होंने seven point two into ten की पावर माइनस टू। फाइन। ये किसके इक्वल होगा पुत्र? ये इक्वल होगा K into concentration of 0.3 और बी की कितनी? 0.2। तो ए की कॉन्सेंट्रेशन है भाई 0.3 की पावर स्मॉल ए, फाइन, और यहाँ पर इसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी दे रखी है? 0.2 दे रखी है बेटा। तो क्या लिखोगे? 0.2 की power small b. Am I clear? Okay, चलो इसके बाद नेक्स्ट आ जाओ आर थ्री। आर थ्री की अगर मैं बात करूं तो बेटा यहाँ पर कितना दे रखा है? 2.88 इंटू टेन की पावर माइनस वन दे रखा है। किसके इक्वल हो जाएगा बेटा ये? के इंटू हमारी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.2 और 0.4, तो इसको ले लो 0.3 ए और इसको क्या ले लो? 0.4 बी। ओके, चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई आर फोर पर। आर फोर कितना दे रखा है? ये दे रखा है two point four into ten की पावर माइनस टू। किसके इक्वल होगा बेटा ये? कॉन्सेंट्रेशन कितनी है ए और बी की? 0.4 और 0.1। फाइन, तो ये ले लिया 0.4 ए और ये क्या ले लिया? 0.1 बी। ओके, चलो तो ये चार इक्वेशंस आपने ले ली, इक्वेशन 1, 2, 3 और 4। ठीक है जी, ये क्या ले ली इक्वेशन 1, ये ले ली 2, ये ले ली 3 और ये क्या ले ली पुत्र जी? 4 ले ली। अब देख कोई दो इक्वेशन ऐसी उठा जिसमें कुछ कॉमन टर्म्स आ रही है। मेरे को तो भाई साफ साफ दिख रही है फर्स्ट और फोर्थ। क्या दिख रही है बेटा जी? फर्स्ट और फोर्थ। मैं क्या करती हूँ, फोर्थ को जो है फर्स्ट से डिवाइड कर देती हूँ। ठीक है, क्या कर रही हूँ भाई, मैं डिवाइड कर रही हूँ इक्वेशन 4 को बाई 1, राइट। तो क्या लिखेंगे, डिवाइड इक्वेशन 4 बाई 1। ठीक है जी, तो ये क्या होगा, ये होगा अपना R four by R one. कितना है आर फोर बेटा जी? ये two point four into ten की पावर माइनस टू। डिवाइड करोगे किससे? सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री से, राइट। इक्वल आएगा किसके राजे, ये के इंटू जीरो पॉइंट फोर की power A into zero point one की power B divide by by क्या बेटा जी, आर वन में देखो क्या है, के इंटू जीरो पॉइंट वन की power small a into ज़ीरो पॉइंट वन की पावर कितना? स्मॉल ठीक है, अब देखो क्या क्या कट रहा है, के से के कट रहा है पुत्र, इससे ये कट रहा है, फाइन, ठीक है। चल यहाँ पर क्या बचेगा, फोर बाई वन बच जाएगा या फिर खाली फोर बच जाएगा, तो क्या ले लेंगे, फोर की पावर ए ले लेंगे, क्योंकि वन की पावर तो कुछ भी वन ही आता है, ठीक है, राइट। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, अब ये पावर ऊपर जाएगी तो ऊपर आ जाएगा चौबीस, नीचे क्या है सिक्स, राइट। तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है, तो ये फोर आ गया, एम आई क्लियर। तो देयर फोर बेटा फोर की पावर वन, फोर की पावर ए के इक्वल है, तो ए क्या आ जाएगा वन, तो मतलब order with respect to A क्या हो जाएगा बेटा जी, हमारा वन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या लिखोगे, therefore order with respect to A is one, ठीक है। पहला पार्ट टिपटा। अब आते हैं जी किस पर, ऑर्डर बी पर, है ना। तो देखो भाई साफ साफ मेरे को दिख रहा है, मेरे को जो है ऐसा कुछ ढूंढना है जिसमें मेरा जो है ए बचे और बी कट ले, ठीक है, राइट। ए तो चलो हमारा बचाना, ए तो निकल गया, बी बचे ए कट ले, ठीक है। क्या करना है, बी बचे और ए कट जाए, ठीक है। तो मेरे को भाई ये दिख रही है इक्वेशन टू और थ्री कुछ सही सी दिख रही है, राइट। तो मैं क्या करती हूँ, इस इक्वेशन थ्री को जो है टू से डिवाइड करती हूँ, क्लियर है। डिवाइड कर रहे हैं इक्वेशन थ्री बाई टू, राइट। तो क्या होगा बेटा, ये होगा R three by R two, fine. R three क्या है बेटा जी, ये two point eight eight into ten की पावर कितनी, minus one, divided by seven point two into ten की पावर कितना है मेरा पुत्र, माइनस टू, इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा के इंटू जीरो पॉइंट थ्री की power A into zero point four की पावर कितनी, B, whole divided by what, K into zero point three की पावर ए, यहाँ जाएगा क्या जीरो पॉइंट टू की पावर बी, ठीक है। अब तेरा ये कट रहा है, पूरा पूरा कटा, ठीक है। इसको डिवाइड करेगा तो भाई बेटा देख, ऊपर जो है टेन की पावर माइनस टू है, ऊपर जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो ऊपर तेरे पास ट्वेंटी एट पॉइंट एट आएगा, नीचे तेरे पास सेवन पॉइंट टू, पक्का पक्का फोर से कट रहे हैं तो क्या आ रहा है, ये फोर आ रहा है। यहाँ क्या बच रहा है, zero point four divided by zero point two और इस पूरे की पावर कितनी, बी। अब देख फोर बाय टू करता है तो क्या आता है राजे, टू आएगा, राइट। तो क्या हो जाएगा बेटा, टू की पावर बी, ओके। तो यहाँ से फोर किसके इक्वल आ गया बेटा, टू की पावर बी के इक्वल आ गया। तो फोर को क्या लिख सकते हैं, टू की पावर टू लिख सकते हैं, तो देयरफॉर यहाँ से बी कितने के इक्वल आ जाएगा बेटा? टू। तो मतलब order with respect to B क्या आ जाएगा जी? टू आ जाएगा। क्लियर है जी? तो क्या लिखोगे भाई? Order with respect to B is two. Fine. तो यहाँ से भाई हमारी रेट लॉ की इक्वेशन लिख सकते हैं आप, बोलो क्या हो जाएगी रेट लॉ की इक्वेशन? ये हो जाएगी के, ठीक है, इंटू ए क्या आया भाई? ए अपना, ए जो है अपना निकल के आया वन, ओहो हाँ, ए वन निकल के आया है और बी क्या निकल के आया पुत्र जी? टू आया है। तो ये अपनी रेट लॉ की इक्वेशन हो गई, ठीक है। क्या क्या निकालना है भाई अपने को? पहले तो रेट लॉ निकालना है, वो हमने निकाल दिया। दूसरा अपने को क्या निकालना है? रेट कांस्टेंट निकालना है। बहुत सिंपल है, मैं आपको पुट करके दे रही हूँ, आप होमवर्क में अपने आप निकाल लोगे। कोई भी एक केस ले लो, सपोज तुमने पहले वाला ले लिया, ठीक है, राइट। पहले वाले केस में जो रेट है क्या होगा भाई? के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, ध्यान से देख भाई, ए की कॉन्सेंट्रेशन 0.1 है, पावर क्या आई है? वन आई है, इंटू बी की कॉन्सेंट्रेशन भी 0.1 है, पावर क्या आई है? टू आई है, ठीक है जी, राइट। तो यहाँ से के क्या हो जाएगा? के सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री डिवाइडेड बाय क्या करेगा बेटा, ये तेरा zero point one into zero point one into zero point one और टेन की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, बोल, राइट। तो क्या आ जाएगा यहाँ से तेरा आंसर पुत्र? सिक्स, सिक्स आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा? सिक्स। फाइन, के क्या आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। यूनिट अपन निकाल लेंगे, फाइन। चलो तो ये अपना रेट कांस्टेंट निकल के आ गया। आगे बढ़ते हैं, ठीक है पुत्र, आगे बढ़ते हैं किस पर? नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ओके चलो let's move to the next question right here. क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? बहुत सिंपल सा है भाई। ये बोल रहा है कि रिएक्शन जो है ए और बी दोनों के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर है, ठीक है जी। रिएक्शन क्या है ए और बी के बीच में, वो क्या है? ए के रिस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर है और बी के रिस्पेक्ट में क्या है बेटा? जीरो ऑर्डर है। फाइन। रिएक्शन जो है अपने को क्या दे रखा है? विद रिस्पेक्ट टू ए जो है अपने को फर्स्ट ऑर्डर दे रखा है और with respect to B zero order दे रखा है। अब ये बोल रहा है कि तेरे को फिलिंग द ब्लैंक्स को कंप्लीट करना है। सबसे पहले तो बेटा अगर मैं रेट लॉ के एक्सप्रेशन की बात करूँ तो क्या होगा रेट लॉ का एक्सप्रेशन बेटा? रेट हो जाएगा क्या? के इंटू ए की कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या? वन और बी की कॉन्सेंट्रेशन की पावर क्या? जीरो, ठीक है। अब पहले केस में तो हमको सब दे ही रखा है, फाइन। तो हम क्या कर सकते हैं, पहले केस के रिस्पेक्ट में हम लोग के निकाल सकते हैं। के क्या है? रेट कांस्टेंट। के क्या है? Rate constant.
ठीक है, क्या है अपना रेट कांस्टेंट है। अब यहाँ पर बच्चे अगर मैं इस इक्वेशन को देखूँ तो रेट कांस्टेंट की इक्वेशन क्या लिख सकते हैं अपन, रेट हो जाएगा के इंटू ए की पावर वन और बी की पावर क्या पुत्र, जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर अगर पहले केस का मैं रेट देखूँ, मेरे को दे रखा है ना राजे पहले केस का रेट, ध्यान से देख क्या दे रखा है पहले केस का रेट अपने को, ये दे रखा है टू इंटू टेन की power minus two, hmm, two into ten की power minus two equal to K कर दिया। ठीक है, ए की कॉन्सेंट्रेशन कितनी दे रखी है पुत्र, ए की अपने को दे रखी है जीरो पॉइंट वन की पावर वन और बी की जीरो पॉइंट वन की पावर क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ से के क्या हो जाएगा पुत्र, के हो जाएगा टू इंटू टेन की power minus two divided by zero point one. Zero point one को क्या लिख सकते हो बेटा, टेन की पावर माइनस वन लिख सकते हो, तो ये क्या आ जाएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस वन आ जाएगा। अब तेरा क्या निकल के आ गया, तेरा के निकल के आ गया। ठीक है, और फर्स्ट ऑर्डर है तो इसकी यूनिट क्या आएगी, सेकेंड इनवर्स। ठीक है जी, के आ गया। अब इस के की हेल्प से तू बाकी के ब्लैंक्स पूरे कर सकता है। मैं तेरे को एक ब्लैंक पूरा कर रही हूँ, बाकी जो है वो तू होमवर्क में कर सकता है, क्योंकि बेटा ऐसे तो बहुत सारे पार्ट हैं, है ना, कभी वीडियो खत्म ही नहीं होगी। चलो, तो यहाँ पर हम ए की कॉन्सेंट्रेशन निकाल लेते हैं, बी की पता है और अपने को रेट पता है। फाइन। एक चीज और कि यहाँ पर हमें मिनट इनवर्स में ये दे रखा था, तो इसकी जो यूनिट है सेकेंड इनवर्स की बजाय मिनट इनवर्स कर लेंगे। ठीक है, चलो अब देखते हैं केस टू। भाई केस टू में देख, ए की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, बी की कितनी दे रखी है, बी की दे रखी है जीरो पॉइंट टू। ठीक है, और रिएक्शन का रेट कितना दे रखा है, रेट ध्यान से देख, ये दे रखा है फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू। कितना दे रखा है पुत्र, फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू दे रखा है। एम आई क्लियर, राइट? चलो अब यहाँ पर अगर मैं रेट की बात करूँ, are to क्या होगा, ये होगा ए इंटू ए की पावर वन और बी की पावर क्या, जीरो। ठीक है, तो अपने को खाली ए की कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है, के अपने को पता ही है, निकाल लिया हमने पहले पार्ट में, कितना है टू इंटू टेन की पावर माइनस वन है, और are to कितना दे रखा है बेटा, फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू दे रखा है। तो डिवाइड कर लोगे क्या आएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस वन आ जाएगा ये, मतलब कितना आ गया ये पहले केस में, zero point two mole per litre per second. अब ऐसे ही आप क्या कर सकते हो बच्चे, हर केस के अंदर कैलकुलेट कर सकते हो। एम आई क्लियर? ओके, चलो जी आगे बढ़ो जी। अब सारे पार्ट बाकी के आप लोग कर सकते हो खुद से, ठीक है। आंसर मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं, फाइन। सेकंड पार्ट में आएगा 0.08 और फोर्थ पार्ट में आएगा 0.1, फाइन। तो आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं राजे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को करने से पहले थोड़ा सा ब्रीफ मैं आपको देना चाहूंगी हाफ लाइफ पीरियड का। किसका ब्रीफ दूंगी बच्चे? हाफ लाइफ पीरियड का। क्या होती है भाई ये हाफ लाइफ? तो देख इधर आ, हाफ लाइफ पीरियड। तो बेटा हाफ लाइफ पीरियड वो टाइम इंटरवल होता है जिसमें रिएक्शन में जो रिएक्टेंट है उसकी कॉन्सेंट्रेशन रिड्यूस होके क्या हो जाती है राजे? हाफ हो जाती है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे? Time in which, time in which the concentration of reactant, the concentration of reactant is reduced to half, is reduced to half, ठीक है। ये वो टाइम होता है जिसमें रिएक्टेंट की जो कॉन्सेंट्रेशन है इनिशियल की ऑलमोस्ट हाफ हो जाती है, फाइन। तो हाफ लाइफ हमें किस किस की सीखनी है बेटा? जीरो ऑर्डर की और फर्स्ट ऑर्डर की, क्योंकि उसी पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो देख हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि फॉर जीरो ऑर्डर क्या होता है बेटा, इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन होती है A T is equals to A naught minus K T. Am I clear? अब बेटा जब जो तेरा टी है क्या होता है, टी हाफ होता है, उस पर जो तेरी ए टी होती है, ए टी वो क्या होती है बेटा, रिड्यूस होके हाफ हो जाती है, मतलब क्या हो जाएगी इनिशियल की half, A naught by two हो जाएगी, क्लियर। तो अब तू इन दोनों चीजों को फर्स्ट में पुट कर, ठीक है, राइट। तो पुटिंग इन वन ये हो जाएगा राजे A naught by two equal to A naught minus K T, ठीक है। अब के टी को मैं इस साइड ले जा रही हूँ, ए नॉट बाई टू को उस साइड ले जा रही हूँ, राइट। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा K T is equals to A naught minus A naught by two. तो क्या आ जाएगा पुत्र, A naught by टू के बराबर आ जाएगा। फाइन। तो यहाँ से जो तेरा ये टी है, है क्या बेसिकली तेरा टी हाफ ही है, क्योंकि तूने ये वो टाइम इंटरवल है जिसपे कॉन्सेंट्रेशन को तूने ए नॉट बाई टू पुट करा है। फाइन। तो यहाँ से मेरा बच्चा तेरा जो ये टी हाफ है किसका, जीरो ऑर्डर रिएक्शन का, कितना निकल के आ गया, ए नॉट बाई टू के। क्लियर। तो हाफ लाइफ जो है जीरो ऑर्डर रिएक्शन की कितनी आती है, ए नॉट बाई टू के आती है। कितनी आती है पुत्र, ए नॉट बाई टू के निकल के आती है। किसके लिए, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। Am I clear? So for zero order reaction the half life is A naught by 2K. Okay, चलो अब बात करते हैं किसकी बेटा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। For first order reaction, first order reaction में क्या होगा भाई, इधर आओ देखते हैं भाई। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में हम पढ़ते हैं कि जो टी होता है वो होता है zero point three zero three by K into log of A naught by eighty, right. यही क्या होता है राजे, अपना टी होता है। फाइन। अब जब हाफ लाइफ आएगी, जब टाइम किसका आएगा, हाफ लाइफ का, मतलब इफ टी जो है वो किसके इक्वल है, टी हाफ के, मतलब हाफ लाइफ आ गई है किसी भी रिएक्शन की, तो उसमें क्या होगा भाई, जो रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन होगी इस टाइम पर वो किसके इक्वल हो जाएगी बेटा, इनिशियल वाले की हाफ हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, राइट। अब इन कंडीशंस को ऊपर पुट करते हैं, इसको सपोज अपन ने वन ले लिया, फाइन। तो अब क्या करेंगे, पुटिंग इन वन, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, T half is equals to two point three zero three divided by K log of A naught divided by A naught by two. अब ए नॉट से ए नॉट कैंसिल हो जाएगा, ऊपर क्या आ जाएगा, लॉग टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया two point three zero three into log two divided by क्या, के कर देंगे। अब लॉग टू क्या होता है बेटा, ये होता है जीरो पॉइंट थ्री जीरो, क्या होता है बेटा, जीरो पॉइंट थ्री जीरो। तो ये क्या आएगा, ये आ जाएगा zero point six nine three by K. Clear है, फाइन। तो टी हाफ यानी half life first order reaction की कितनी आ जाएगी मेरा बच्चा, ये निकल के आ जाएगी अपनी zero point six nine three by K.
ओके जी, अब इसी पर बेस्ड अपन कुछ आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जी, आ जाइए पढ़ते हैं जी आगे। ओके, सो ये जो है हमको कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। क्या बोल रहा है इसमें, पहला पार्ट में ये बोल रहा है कैलकुलेट कर half life first order reaction की, और हमको जो है इस फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस में रेट कांस्टेंट के की वैल्यू दी गई है, ठीक है जी। एक केस में दी गई है 200 सेकेंड इनवर्स, एक में 2 मिनट, एक में कितनी 4 इयर्स इनवर्स। तो भाई सिंपल सी बात है, अगर हम फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात कर रहे हैं तो उसकी हाफ लाइफ का एक्सप्रेशन मैम ने अभी सिखाया है, कितना होता है बेटा, 0.693 बाई के होता है। कितना होता है, 0.693 बाई के होता है। तो अपन क्या बोलते हैं, अपन बोलते हैं ma'am for first order reaction क्या होगा भाई फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए मेरा बेटा, टी हाफ जो है 0.693 बाई के के इक्वल होगा, यस और नो? यस मैम होगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर पहले केस में अगर मैं निकालूं तो क्या होगा राजे, 0.693 डिवाइडेड बाई 200 सेकेंड इनवर्स, सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा बेटा, ये आएगा 3.46 इंटू टेन की power minus three second. Am I clear? ठीक है। उसी तरीके से अगर मैं सेकंड पार्ट में निकालने जाऊं टी हाफ, तो ये हो जाएगा बेटा 0.693 डिवाइडेड बाय क्या, 2 मिनट इनवर्स, तो कितना हो जाएगा बेटा इस केस में, इसमें हो जाएगा 0.346 मिनट। क्लियर? थर्ड पार्ट की अगर मैं बात करूं भाई, ठीक है, थर्ड पार्ट की बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर हमें टाइम जो है वो 4 इयर्स इनवर्स दे रखा है, तो क्या लिखोगे भाई, इधर लिखोगे के जो है 4 इयर्स इनवर्स है, तो 0.693 divided by 4 year inverse, right. Divide करेंगे तो क्या आ जाएगा, 0.173 इयर्स आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली, ठीक है जी। सो इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है कि भाई वो तुमको के दे सकता है और हाफ लाइफ पीरियड पूछ सकता है किसके करस्पॉन्डिंग, फर्स्ट ऑर्डर। ये याद रखना कि जब भी हाफ लाइफ का क्वेश्चन आएगा ना, तुमको जीरो ऑर्डर का नहीं देगा। जेई नीट में जीरो ऑर्डर का दे देता है, लेकिन तुमको नहीं देगा जीरो ऑर्डर, तुमको मोस्ट प्रोबेबली फर्स्ट ऑर्डर का ही देगा, ठीक है। चलो <coughs> आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये बोल रहा है कि जो हाफ लाइफ है एक रेडियो एक्टिव डिके की कितनी है राजे? 5730 इयर्स है, ठीक है, राइट। यहाँ पर जो ये रेडियो एक्टिव रिएक्शन है वो बेसिकली क्या है? वो है बेसिकली बेटा आर्कोलॉजिकल आर्टिफैक्ट कंटेनिंग वुड, मतलब बेसिकली एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है। आपको कुछ इसमें समझने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। बस आप समझ लो कि कार्बन 14 प्रेजेंट है एक लकड़ी के टुकड़े में, उसका डीके होता है which is a radioactive decay. अभी आप इतना समझो, ठीक है। इसका जो है आपको क्या दे रखा है? हाफ लाइफ दे रखा है, कितना? 5730 इयर्स। क्लियर। ये बोल रहा है कि ये जो हमारा कार्बन 14 है, राइट, अगर ये 80% पाया जा रहा है किसके अंदर? लकड़ी के अंदर, जहां पर इसका क्या होता है? रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन होता है। तो बता जो ये लकड़ी है इसकी एज क्या होगी? समझ रहे हो क्या पूछ रहा है? जो ये लकड़ी है इसकी एज क्या है अगर इसके अंदर 80% कार्बन प्रेजेंट है तो? बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहली बात तो जितने भी रेडियो एक्टिव डीके रिएक्शंस है they are first order reaction, ठीक है। तो क्या लिखोगे? All radioactive decays are first order reaction. पहली लाइन तो एग्जामिनर ने यही देखनी है। This radioactive decay, this radioactive decay is a first order reaction, ठीक है जी। जो ये रेडियो एक्टिव डीके है ये क्या है? अपना फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, पहली बात तो ये क्लियर। अगर ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है और इसकी हाफ लाइफ तेरे को दे रखी है तो तू इसका रेट कांस्टेंट के कैलकुलेट कर सकता है पुत्र, बहुत आसानी से कर सकते हैं ना, राइट। तो हमको पता है के क्या होगा, के होगा 0.693 डिवाइडेड बाय क्या पुत्र जी, टी हाफ। क्लियर। तो सीधा सीधा करो भाई, 0.693 डिवाइडेड बाय टी हाफ कितना है हमें दे रखा है क्वेश्चन में राजी, 5730 इयर्स, ठीक है। तो इतना ईयर इनवर्स सॉल्व मत कर, एक ही बार सॉल्व करेंगे। क्या आ गई अपनी रेट कांस्टेंट, क्लियर। चल अब तुझे क्या करना है, तुझे बताना है बेटा जी क्या एज है ना, क्या बताना है, एज बताना है। एज मतलब एक तरीके से तेरी टाइम बताना है, है ना, तेरे को ईयर्स बताने हैं कि कितना साल पुराना है, है ना, टाइम निकालना है, फाइन। तो इस केस में बेटा तेरे को टी निकालना है, तो टी क्या होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, फॉर फर्स्ट ऑर्डर बेटा फर्स्ट ऑर्डर का टी होता है 2.303 divided by K into log of A naught by eighty. ठीक है भाई। भाई अगर तेरे को उम्र निकालनी है, तेरे को बेसिकली टाइम निकालना है जिस पर हमारा पेड़ अभी जिंदा है, ठीक है। अभी पेड़ बोल रहा है कि अभी हम जिंदा है, तो हम कौन से टाइम पीरियड पे जिंदा है अपने को वो बताना है। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है जी, चल। तो अब यहाँ पर ये बोल रहा है कि अब पेड़ बचा कितना है, बचा है 80%। तो अगर इनिशियली ए नॉट 100 था तो अब उसका 80% जो है बचा है, तो 100 का 80% क्या होता है बेटा, 80 होता है, हाँ के ना, राइट। मैंने क्या बोला भाई, मैंने बोला कि इफ ए नॉट जो है वो 100 था, ठीक है, तो अब जो बचा है कार्बन की कॉन्सेंट्रेशन वो कितनी है, वो 80% ऑफ ए है बच्चे, कितना है, 80% ऑफ ए है। तो क्या होगा, 80 बाई 100 इंटू 100, मतलब कितना बचा है भाई, 80 बचा है। क्लियर है? तो मतलब इस एक्सप्रेशन में हम क्या करेंगे भाई, टी निकालेंगे। कैसे निकालेंगे टी, बहुत सिंपल है, 2.303 पुट करोगे, नीचे के की वैल्यू पुट करोगे जो क्या है 0.693 डिवाइडेड बाई 5730 ईयर्स इनवर्स, ठीक है, इनटू क्या करोगे, लॉग करोगे, ऊपर आएगा 100, नीचे क्या आएगा बेटा, 80 आएगा, राइट। अब इसको डिवाइड करोगे तो बेटा दस बाई आठ, वन पॉइंट टू फाइव आता है। कितना आता है जी, 1.25। क्लियर है? तो 2.303, अब ऊपर ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो इनटू क्या आ जाएगा, इतना डिवाइडेड बाई 0.693, ठीक है, इनटू क्या करोगे, लॉग ऑफ 1.25। अब ईयर इनवर्स ऊपर जाएगा तो ईयर हो जाएगा, ठीक है। अब लॉग 1.25 की वैल्यू इसने हमें क्वेश्चन में दे रखी है, कितनी, 0.0969 दे रखी है, फाइन। तो पुट कर देंगे भाई इसको, 2.303 इंटू 5730 डिवाइडेड बाय क्या, 0.693 इंटू 0.0969 ईयर्स। इसको सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेटली जो है आपका 1845 ईयर्स आएगा, ठीक है जी, अप्रोक्सीमेटली। ओके, तो ऐसा क्वेश्चन आएँगे, थोड़ी सी कैलकुलेशन है बट इतने लंबे नहीं आएँगे, वो जरूर इन जो वैल्यूज है उनको थोड़ा छोटा कर देगा ताकि कट जाए।
Am I clear? NCERT क्या करती है, वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड वैल्यूज देती है, क्योंकि ncert इतना दिमाग नहीं लगाई, ncert ने बिल्कुल दिमाग नहीं लगाया कि जब उसने ncert बैक एक्सरसाइज बनाई है, मतलब उसने इतनी कैलकुलेशन दे रखी है जितनी एडवांस में भी नहीं आती, ठीक है, राइट। तो इनको ऑन द स्पॉट सॉल्व करना इतना बड़ा चैलेंज है जो मैम यहाँ पे उठा रही हैं, है ना। ओके, तो आप लोग परेशान मत होइए, बोर्ड एग्जाम्स में इतनी लंबी कैलकुलेशंस नहीं आएँगी, फाइन। चलिए आगे चलते हैं भाई। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना, इस टाइप का क्वेश्चन कभी भी नहीं आएगा बोर्ड में। मैं बस आपको बता देती हूँ कि ये है क्या, ठीक है, ताकि आपके मन में वहम ना रहे कि कोई क्वेश्चन स्किप हुआ है, ठीक है। कभी नहीं आ सकता, नेवर। इतना लंबा क्वेश्चन वो जिंदगी में कभी नहीं देगा, ठीक है, राइट। चलो एडवांस में ऐसी चीजें होती हैं भाई, क्योंकि वहाँ टाइम लगवाना होता है, यहाँ नहीं होगा। चलो क्वेश्चन है, the experimental data for decomposition of N two O five हमें यहाँ पर दिया गया है। ओके जी, बहुत बढ़िया है, फाइन। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइम इंटरवल्स पर क्या दी गई है, N2 की कॉन्सेंट्रेशन दी गई है। पहले बोल रहा है कि ये डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशंस को टाइम के अगेंस्ट प्लॉट करो, फाइन, ओके। फिर तुम्हें क्या निकालना है बेटा, तुमको जो है हाफ लाइफ पीरियड निकालना है इसका। फिर तुम्हें बोल रहा है ग्राफ प्लॉट करना है log N two O five versus T का मेरा बच्चा, ओके। फिर इसके बाद तुमको रेट लॉ बताना है N two O five के रिस्पेक्ट में। फिर तुमको रेट कांस्टेंट निकालना है। फिर बोल रहा है कि हाफ लाइफ पीरियड को निकालना है बेटा, अगर तुम्हारा जो रिएक्शन है वो फर्स्ट ऑर्डर आता है तो। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, चलो अब बहुत लंबा क्वेश्चन है, मेरी बात सुनो। अब तुम्हें यहाँ पर दोनों प्लॉट करने हैं, कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टी भी करना है और log of concentration versus T भी करना है। तो तुम्हें जितनी भी कॉन्सेंट्रेशन दी हैं उनकी लॉग की वैल्यूज मैंने यहाँ पर निकाल के रख ली है, इतनी आती है, ठीक है। चल अब क्या करना है, पहले पार्ट में मेरे को कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम को प्लॉट करना है। तो ये ग्राफ में जब हमने कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम को प्लॉट करा तो कुछ इस तरीके का ग्राफ आया, ठीक है। तो हमको पता है कि अगर हम जीरो ऑर्डर की बात करें, है ना, तो जीरो ऑर्डर का क्या सीन होता है, इधर देख, फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन बेटा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन होता है A T minus A naught equals to K T. मतलब ऐसा चलता है कि जो ए टी होता है, ए टी वो होता है A naught minus K T के। हाँ के ना भाई, होता है नहीं होता, इस तरीके से होता है, मैंने इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। अच्छा अब इस इक्वेशन को अगर मैं कंपेयर करूं y is equals to C plus M x से, ठीक है जी, तो यहाँ पर जो ये कॉन्सेंट्रेशन of A T versus time का ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन आएगी, लेकिन उसका स्लोप क्या होगा, नेगेटिव, ठीक है। तो डिसेंडिंग वाली आएगी, मतलब कुछ इस तरीके की आएगी, फाइन। तो अगर ये जो हमें डेटा दिया है वो with respect to zero order होता तो कुछ इस तरीके का ग्राफ आता, राइट। लेकिन जब इन सारी कॉन्सेंट्रेशन को वर्सेस टाइम प्लॉट करा गया तो स्ट्रेट लाइन तो आई नहीं, मतलब ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन तो नहीं है, ठीक है। अब हमें क्या बोला था कि भाई इसकी हाफ लाइफ बतानी है, तो बहुत सिंपल है भाई, देख यहाँ पर इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन कितनी थी बेटा, 1.63 इंटू टेन की पावर टू थी। तो जब इस कॉन्सेंट्रेशन की हाफ वैल्यू आएगी, है ना, तो इसकी हाफ वैल्यू कितनी है बेटा, इसकी हाफ वैल्यू जो है वो है अपनी 0.815 इंटू टेन की पावर टू मोलर, ठीक है। तो ये जो वैल्यू आई है भाई ये इसके करस्पॉन्डिंग आई है, ठीक है। यहाँ पे कुछ 1440 सेकेंड के आसपास ये वैल्यू आई है। तो हाफ लाइफ क्या हो जाएगी with respect to zero order, 1440 second हो जाएगी, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद ये हमें बोल रहा है कि हमको जो है लॉग ए वर्सेस टी का ग्राफ प्लॉट करना है। तो देख सिंपल सा बात है, अगर मैं बात कर रही हूँ फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, किसके लिए बेटा, फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में होता है L N A equal to L N A naught minus K T, ठीक है। एल एन को लॉग में कन्वर्ट करोगे तो 2.303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा 2.303 log A equal to 2.303 log A naught minus क्या के टी। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस पूरी इक्वेशन को 2.303 से डिवाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा log A equal to log A naught minus K divided by 2.303 T, clear है। तो अब इस इक्वेशन को अगर मैं इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन से कंपेयर करूं, ठीक है, मतलब क्या y is equals to c plus m x से करूं, तो भाई नेगेटिव स्लोप है, स्ट्रेट लाइन आएगी। क्या आएगी, स्ट्रेट लाइन। कब, जब मैं प्लॉट करती हूँ किसको, y axis पे क्या प्लॉट कर रही हूँ बेटा, लॉग ए, ठीक है, और तेरा x axis पे क्या प्लॉट कर रही हूँ, t प्लॉट कर रही हूँ। तो भाई ऐसी जो है अपनी ग्राफ आएगी और इसका स्लोप जो है, स्लोप क्या होगा बेटा, minus K divided by two point three zero three हो जाएगा। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है जी, चलिए तो अब जो है हमने यहाँ पर लॉग की जो वैल्यूज निकाली थी, लॉग एन टू ओ फाइव, उनको प्लॉट करा टी, तो ऐसा हमारा ग्राफ आ रहा था। तो इससे क्या पता चला कि ये जो रिएक्शन है ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। क्या है भाई ये रिएक्शन? फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, क्लियर है। और फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो इसका स्लोप क्या आएगा, minus K divided by two point three zero three, ठीक है। अब अगर मैं स्लोप की वैल्यू निकाल लूं तो मैं के निकाल सकती हूँ। और स्लोप कैसे निकलता है बेटा? स्लोप निकलता है, फॉर्मूला होता है आपका, सबको पता है आपको, Y two minus Y one divided by X two minus X one. Am I clear? ठीक है, राइट। तो यहाँ पर वाई टू सपोज तुमने ले लिया थर्टी टू हंड्रेड के करस्पॉन्डिंग, ठीक है, यानी जीरो, और यहाँ पर तुमने ले लिया तुम्हारा वाई वन, ठीक है। तो ये वैल्यूज ले ले, एक ये ले ले, एक ये ले ले, या फिर तो कोई भी वैल्यू लेनी हो ले सकता है, ठीक है जी। कोई भी वैल्यू लेनी हो क्या कर सकता है, ले सकता है। यहाँ पर अगर मैं देखूं तो ध्यान से देख, मैंने लॉग की वैल्यूज यहाँ पे लगाई हैं, ठीक है। तो तू ये वाला ले ले, ये ले ले तेरा सपोज वाई टू, राइट, ये ले ले तेरा वाई वन, फाइन, ये एक्स टू, ये X one. Am I clear? ठीक है। तो क्या हो जाएगा बेटा, this minus this divided by this by this, fine. तो यहां से क्या आ जाएगा, तेरा स्लोप आ जाएगा मेरा पुत्र, फाइन। स्लोप निकाला है, ओके। स्लोप के बाद हमने के निकाला है कंपेयर करके, इसको हम खुद निकाल सकते हैं, ठीक है जी। फिर उसके बाद हमसे क्या पूछी गई है, रेट की इक्वेशन पूछी गई है। तो हमको पता चल चुका है कि रेट की इक्वेशन क्या होगी भाई। रेट की इक्वेशन होगी K into concentration of N two O five. Am I clear? Fine. और फर्स्ट ऑर्डर की हाफ लाइफ पूछी है, तो भाई अगर के आ गया तो हाफ लाइफ क्या होगी, zero point six nine three divided by K हो जाएगी। के तेरे को पता ही है, निकाल लेंगे, फाइन। तो इस तरीके से हो जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स दी नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा बच्चा लोग। अब इस क्वेश्चन में अगर हम ध्यान से देखें तो अपने को क्या दे रखा है, ये दे रखा है रेट कांस्टेंट दे रखा है, ओके। सो इस क्वेश्चन के अंदर क्या करेंगे भाई हम, हम जो है सबसे पहले देखेंगे कि अपने को निकालना क्या है। तो भाई सिंपल सा लॉजिक है, ये बोल रहा है कि अपने को रेट कांस्टेंट जो है इस रिएक्शन का 60 सेकेंड इनवर्स दिया गया है। तो रेट कांस्टेंट को देख के भाई उसके यूनिट देख, यूनिट क्या है, सेकंड इनवर्स। सेकंड इनवर्स देखते ही तेरे को समझ आ जाएगा कि भाई ये रिएक्शन कैसा है, ये रिएक्शन है फर्स्ट ऑर्डर। क्या है भाई ये रिएक्शन अपना फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। एम आई क्लियर? क्या है पुत्र, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, फाइन। अब ये बोल रहा है कि कितना टाइम जो है हमें लगेगा क्या करने के लिए भाई, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को रिड्यूस करने के लिए टू वन सिक्सटीन्थ इट्स वैल्यू। मतलब तेरे को टी निकालना है मोटा मोटा, के दे रखा है, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन तेरी सपोज ए नॉट है, तो अब final concentration at time T क्या हो चुकी है, ए नॉट बाई सिक्सटीन हो चुकी है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, हो जाएगा, है ना। सबसे पहले तो लिख लेते हैं भाई के क्या दे रखा है, sixty second inverse. Fine. अगर यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर ना भी देखता तो हम सेकंड इनवर्स देख के समझ जाते कि फर्स्ट ऑर्डर है। ओके, चलो इसके बाद भाई यहाँ पर हमें क्या दे रखा है, ए नॉट की वैल्यू नहीं दे रखी है, तो सपोज हमने उसको ए नॉट ही ले रखी है, ये हमारी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है। ठीक है, अब जो कॉन्सेंट्रेशन एट टाइम टी है यानी ए टी है, ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा one sixteenth of A naught, मतलब ए नॉट बाई सिक्सटीन हो जाएगा भाई। क्लियर? क्या निकालना है तेरे को, टाइम निकालना है जिसमें ये कार्यक्रम हुआ है, राइट। तो अपन क्या लिखेंगे, अपन लिखेंगे कि for first order reaction, for first order reaction क्या होता है पुत्र, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में भाई अपना जो टी होता है वो होता है 2.303 by K log of A naught by eighty, यही होता है पुत्र, ठीक है, राइट। चल अब यहाँ पे वैल्यूज पुट करेंगे तो 2.303 को जब अपन डिवाइड करेंगे के से, के कितना है जी, 60 है, इनटू लॉग करेंगे, यहाँ पर ए नॉट कितना है, ए नॉट को एज इट इज पुट कर, 80 को पुट कर दे ए नॉट बाई 16, ठीक है। अब 16 ऊपर जाएगा, ए नॉट से ए नॉट कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ गया तेरा ये log 16 equal to 2.303 divided by 60। Am I clear? ठीक है, ये क्या है अपना टी है। अब लॉग 16 है, इसको क्या लॉग 2 की पावर 4 लिख सकते हैं, हाँ के ना बोल। लॉग 16 को क्या लिख सकते हैं, देख भाई अपन लिख सकते हैं इसको लॉग 2 की पावर 4, क्योंकि 2 की पावर 4 क्या होता है, 16 ही होता है। सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, 4 लॉग 2 आ जाएगा। क्या आ जाएगा पुत्र, 4 लॉग 2 आ जाएगा। तो 4 इंटू जीरो पॉइंट थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा बेटा, 1.2 आ जाएगा। तो लॉग 16 की जगह क्या रख सकता है, 1.2 रख सकता है पुत्र, ठीक है जी, राइट। <coughs> तो क्या रख दिया भाई अपन ने, 2.303 डिवाइडेड बाई 60 इंटू क्या कर देंगे, 1.2 कर देंगे। क्लियर, ठीक है। तो अब बेटा नीचे क्या आ जाएगा, अगर ये डेसिमल हटेगा तो एक और जीरो आ जाएगा, 1 जा 50 जा, क्लियर है जी। तो 2.303 डिवाइडेड बाय फिफ्टी कर देंगे, इतना जो है हमारा आंसर आ जाएगा किसके अंदर, सेकंड्स के अंदर। क्लियर? फाइन, सिंपल क्वेश्चन था जी। आगे बढ़ते हैं towards the next question. Next question क्या है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के दौरान, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन मतलब रेडियो एक्टिव रिएक्शन के दौरान, one of the product is strontium. एक जो स्ट्रोंशियम है हमारा वो वन ऑफ द प्रोडक्ट है। स्ट्रोंशियम का एटॉमिक नंबर दे रखा है 90। क्लियर है? ये जो स्ट्रोंशियम है इसकी हाफ लाइफ अपने को दे रखी है कितनी, 28.1 इयर्स। कितनी दी है हाफ लाइफ भाई? 28.1 दी है। ठीक है, ये बोल रहा है कि अगर हमारा एक माइक्रोग्राम स्ट्रोंशियम जो है एब्जॉर्ब करा गया था by the bones of a newly born baby instead of calcium, हुआ क्या कि ये जो बच्चा था वो इसके ये लगा ले एक्सपोजर में था, तो जब बच्चा पैदा होता है उसके बोन्स में कैल्शियम होना चाहिए, लेकिन ड्यू टू वो इसके कांटेक्ट में था, उसके बोन्स में क्या चला गया, स्ट्रोंशियम चला गया। और स्ट्रोंशियम का कितना गया तेरे पास बेटा, ये गया तेरा वन पॉइंट या फिर 1.0 माइक्रोग्राम गया। ठीक है, तो बोल रहा है कि अगर ये रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन बोन्स के अंदर करता रहेगा तो बता 10 साल बाद हड्डियों में कितना बचेगा, राइट? और फिर बता कि 60 साल बाद ये हड्डियों में कितना बचेगा। अपन ऐसा करते हैं कि 10 साल का आपको करके बताते हैं, 60 इयर्स का आप होमवर्क में करेंगे। Am I clear everyone? Okay, चलो जी आ जाओ, स्टार्ट करते हैं भाई इस <coughs> क्वेश्चन को मेरा बच्चा। ओके, बहुत सिंपल सा है, परेशान होने की जरूरत है नहीं। फाइन, चलो अब यहाँ पर क्या मान के चलोगे भाई कि जो अपनी टी हाफ है कितनी है अपनी हाफ लाइफ भाई, ध्यान से देखो 28.1 इयर्स है, और ये रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन है तो क्या होगा, फर्स्ट ऑर्डर होगा। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए अगर तेरे को टी हाफ पता है, क्या तू के निकाल सकता है पुत्र? आसाम से निकाल सकते हैं। के क्या होता है, ये होता है 0.693 डिवाइडेड बाय क्या, टी हाफ। ओके जी, तो 0.693 डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे, 28.1 कर देंगे। इतना ईयर इनवर्स क्या आ जाएगा भाई हमारा, के आ जाएगा। Am I clear everyone? Okay, अब ये जो बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो इनिशियल अमाउंट ऑफ स्ट्रोंशियम तेरी हड्डियों में प्रेजेंट है वो कितना है, 1 ग्राम है। कितना है, 1 ग्राम है। ठीक है, तो तेरे को बताना है कि 10 साल बाद कितना बचेगा, मतलब तेरे को क्या निकालना है भाई, ए माइनस एक्स बताना है, है ना? क्या बताना है मेरा पुत्र, ए माइनस एक्स बताना है। बोलो क्लियर है कि नहीं है? ठीक है, राइट। या फिर ये बोल रहे तेरे को एटी बताना है, है ना? ओके, तो कैसे करेंगे भाई, देख ए नॉट जो है वो कितना है, 1 माइक्रोग्राम है। मेरे को बताना है कि कितना बचेगा कब, जब टी कितना है, दस साल है, ठीक है। कितना है टी भाई? दस साल है, ठीक है। चलो, तो हमको पता है कि भाई रेडियो एक्टिव है और फर्स्ट ऑर्डर है, तो फॉर फर्स्ट ऑर्डर क्या होता है बेटा? फर्स्ट ऑर्डर के लिए टी जो है ये होता है two point three zero three by K into log of क्या करते हैं राजे, ए नॉट बाई एटी करते हैं। क्या करते हैं राजे? ए नॉट बाई एटी करते हैं, ठीक है, राइट। अच्छा, यहाँ पर अगर मैं के की बात करूं तो मेरे को के दे रखा है, कितना दे रखा है पुत्र के? ये दे रखा है zero point six eight one into क्या कर ले बेटा, टू पॉइंट एट वन, ठीक है, इंटू लॉग करेंगे तो भाई ये तो वन है, ये अपने को निकालने का है, ठीक है, राइट। अच्छा, टाइम जो है जिसमें हमको ये निकालने का है वो दस ईयर दे रखा है भाई, कितना दे रखा है जी? दस ईयर दे रखा है। अब एक चीज सीख, अगर तेरा लॉग वन बाई एक्स है तो इसको क्या लिख सकता है, लॉग एक्स की पावर माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन लॉग एक्स हो जाएगा भाई, ठीक है। वैसे ही लॉग वन बाई एटी क्या हो जाएगा बेटा, माइनस ऑफ लॉग एटी, ठीक है जी, क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ लॉग एटी। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, इक्वल टू क्या, दस। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, ओके। चल अब इसको यहीं नीचे सॉल्व कर लेते हैं, अगले पेज पे तो क्या ही जाएँगे। तो ये हो जाएगा minus ten into zero point six eight one divided by क्या करेंगे पुत्र, two point three zero three into two point eight one. Clear है? ये किसकी वैल्यू हो जाएगी मेरे, लॉग एटी की, ठीक है। सॉल्व करोगे भाई तो ये जो है अप्रोक्सीमेटली बता रही हूँ, ये आएगा minus one point zero one seven zero. ये किसकी वैल्यू आ जाएगी बेटा, लॉग एटी की, ठीक है। तो एटी क्या हो जाएगा, एटी एंटी लॉग हो जाएगा किसका, minus zero point one zero seven one का। क्लियर? ठीक है, सॉल्व करोगे अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा राजा, ये आ जाएगा zero point seven eight one four microgram. Clear है? जो यूनिट ए की थी वही किसकी आएगी, एटी की यूनिट निकल के आ जाएगी। क्लियर है? तो इस तरीके से आप सिक्सटी इयर्स की करस्पॉन्डिंग जो है कर सकते हैं, क्वेश्चन बता सकते हैं कि कितना आपका बचेगा ये। एम आई क्लियर? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं पुत्र, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, इसमें इंपॉर्टेंट का मार्क लगा लो, this is an important question. Fine, क्या है क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये बोल रहा है कि for a first order reaction show that the time required for 99% of the completion is twice the time required for completion of 90% reaction. ठीक है, अपने को ये प्रूव करना है कि फर्स्ट ऑर्डर जो हमारा रिएक्शन होता है, क्या होता है बेटा हमारा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, उसमें जो टाइम उस रिएक्शन का 99% कंप्लीशन में लगता है ना, वो दो गुना होता है किसके, 90 के। ये प्रूफ करना है, बहुत सिंपल है। ठीक है, पहले तो आ जाते हैं फॉर कंप्लीशन ऑफ 99% रिएक्शन। ठीक है मेरा पुत्र, क्या कर रहे हैं, फॉर कंप्लीशन ऑफ 99% ऑफ रिएक्शन। हम 99% रिएक्शन की क्या कर रहे हैं, कंप्लीशन कर रहे हैं। ध्यान से सुनना इस बात को, बहुत मस्त बात बता रही हूँ। ठीक है, 99% कंप्लीशन का मतलब पता है क्या है बेटा, कि अगर तेरा जो ए नॉट था, है ना, ए नॉट था वो कितना था, सपोज अगर तेरा 100 था, राइट, तो अब इस 100 में से 99% रिएक्ट कर चुका है। ठीक है जी, राइट, तो ये कितना है तेरा 100 है। सपोज ये तूने ए के बराबर ले लिया, ए नॉट को किसके बराबर ले लिया, ए के बराबर ले लिया। ठीक है, कितना है तेरा ये 100 है। ठीक है, अब एक्स क्या है, ये वो अमाउंट है जो रिएक्ट कर चुका है। ठीक है, तो कितना रिएक्ट कर चुका है बेटा, 99% ऑफ ए यानी 100। ठीक है, क्या है एक्स, ये है अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट रिएक्टेड। ठीक है मेरा पुत्र, क्या है ये, अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट रिएक्टेड, मतलब ये वो अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट है जो इस रिएक्शन में रिएक्ट कर चुका है मेरा बच्चा। ठीक है जी, राइट, तो कितना आएगा 99% ऑफ 100, 99 बाई 100 इंटू क्या कर लोगे पुत्र, 100 कर लोगे, तो कितना आ जाएगा, 99 आ जाएगा ये। फाइन, तो एट टाइम टी वाली कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है बेटा, ए माइनस एक्स होती है जी।
राइट। तो सौ माइनस निन्यानवे करा तो कितना आ गया, एक आ गया, हाँ कि ना? हाँ मैम, फाइन। चलो अब यहाँ पर निकालते हैं टी नाइनटी नाइन, ये हो जाएगा two point three zero three by K into log of क्या करेंगे मेरा बच्चा, इनिशियल जो है सौ थी, अब कितनी बची, एक बची, तो क्या आएगा लॉग ऑफ टेन की पावर टू, राइट। और लॉग ऑफ टेन की पावर टू क्या होता है बुच्चर, पुच्चर बोल रही हूँ, पुत्तर, टू लॉग टेन, क्या आएगा टू लॉग टेन, फाइन। तो ये आ गया two point three zero three into two divided by क्या आ जाएगा मेरा बच्चा, के आ जाएगा, ठीक है। ये क्या आपका टी नाइनटी नाइन प्रतिशत कंप्लीशन का। अब ना मैं आपको डायरेक्ट करने का तरीका सिखाती हूँ, ठीक है। अब तुम डायरेक्ट निकालोगे टी नाइनटी, ठीक है। जब भी तुम्हें ऐसे ये परसेंटेज कंप्लीशन वाला करना होता है ना, उसकी एक ट्रिक होती है, सिखाती हूँ, इधर आओ। यहाँ लिखेगा तो two point three zero three divided by K into log of initial concentration तो ले लेगा सौ, ठीक है। जितना प्रतिशत तेरा टाइम पीरियड दिया गया है उतना ही रिएक्टेंट रिएक्ट कर लेता है। तो नीचे क्या आ जाएगा तेरा, सौ माइनस नब्बे आ जाएगा, बोल कितना आ जाएगा तेरा नीचे, सौ माइनस नब्बे, तो मतलब नीचे क्या आ जाएगा दस, ऊपर सौ है नीचे दस है, ऊपर क्या बचेगा लॉग टेन बच जाएगा, राइट। तो ये कितने के इक्वल आ जाएगा बेटा तेरा, two point three zero three by K के इक्वल आ जाएगा। बोल क्लियर है कि नहीं है भाई, हाँ के ना, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं देखूं जो टी नाइनटी नाइन परसेंट है वो two into two point three zero three by K था, और ये क्या है तेरा, ये तो तेरा टी नाइनटी है, ठीक है। तो यहाँ से क्या प्रूव हो गया, यहाँ से ये प्रूव हो गया कि भाई जो टी नाइनटी नाइन परसेंट है वो दो गुना आता है किसका, टी नाइनटी परसेंट का, किसके लिए, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के। एम आई क्लियर? ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं जी टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन जी, आ जाइए, let's move ahead. Next question है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, उसको कंप्लीट होने के लिए कितना लगता है बेटा, चालीस मिनट लगता है तीस परसेंट डिकम्पोजिशन होने के लिए। मतलब तीस परसेंट अगर वो टूटता है तो उस तीस परसेंट में टूटने के लिए कितना लगता है बेटा, चालीस मिनट लगता है। फाइन, क्या बोल रहा है तुझे, उसका टी हाफ कैलकुलेट करना है, मतलब हाफ लाइफ पीरियड जो है तुझे उसका क्या करना है मेरा पुत्र, कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल है भाई, ठीक है। यहाँ पर अगर वो तीस प्रतिशत टूट रहा है और इनिशियल सौ है तो बचेगा कितना बेटा, सौ माइनस तीस। जिसको नहीं समझ आया इधर आ, मैंने ट्रिक बताई थी कि नहीं बताई थी, मैंने बताया था कि तेरा ये फॉर्मूला होता है, फर्स्ट ऑर्डर में के या टी निकालने का, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बोला था कि जैसे परसेंटेज वाले क्वेश्चन में इनिशियल अमाउंट सौ मान ले, जितना रिएक्ट करा ये डिकम्पोज कर गया उसको तू एक्स मान ले, ठीक है, राइट। अब तेरा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में टाइम कितना दे रखा है, तेरे को चालीस मिनट दे रखा है। अब तेरा जो भी टाइम है वही तेरी के की यूनिट में आता है, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये मेरा फाइनल एक्सप्रेशन हो जाएगा, फाइन। तो क्या हो गया, ये हो गया two point three zero three divided by क्या मेरा बच्चा, फोर्टी इंटू लॉग ऑफ दस या फिर सौ बाई सत्तर, ठीक है। जीरो से जीरो कटेगा तो क्या आ जाएगा, आ जाएगा two point three zero three divided by forty into log of क्या आ गया, टेन बाई सेवन आ गया मेरा बच्चा। कितना आ गया, log of ten by seven आ गया, ओके फाइन। अब इसको जरा आप सॉल्व करेंगे तो ये जो है अप्रोक्सीमेटली टेन बाई सेवन जो है अपना one point four two eight आ जाएगा। तो ये हो गया two point three zero three by forty into जो है लॉग क्या आ जाएगा वन पॉइंट फोर टू एट, ठीक है। और लॉग one point four two eight की वैल्यूज हमको दे रखी है कितनी, zero point one five four nine, fine. So क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two point three zero three divided by forty into क्या करोगे बेटा, इंटू करोगे zero point one five four nine, fine. इसको सॉल्व कर लेंगे तो अप्रोक्सीमेटली ये आ जाएगा eight point nine one eight into ten की power minus three minute inverse. Am I clear? Fine. तो अपना क्या निकल के आ चुका है, के निकल के आ चुका है। अब अपने आप को क्या निकालना है बेटा जी, यहाँ पर हाफ लाइफ निकालना है। तो हमको क्या पता है, हमको ये पता है कि फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, किसके लिए बेटा, for first order reaction T half क्या होता है बेटा, ये होता है zero point six nine three by K, ठीक है। तो zero point six nine three को जरा हम के से डिवाइड कर रहे हैं, कितना है के, इतना है, फाइन। सॉल्व करने पर ये मिनट इनवर्स में है तो हमारा जो भी आंसर आएगा किसमें आ जाएगा, मिनट में आ जाएगा। अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास कुछ आएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा राजे, सेवेंटी सेवन पॉइंट सेवन के आसपास आ जाएगा। अब फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई लोग, क्या होगा अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए ओके, सो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके पीवाई क्यूज में काफी दिए हुए हैं और ये क्वेश्चन अगर आएगा ना बेटा तो या तो चार या तो पाँच, इससे कम नहीं आना। Fine, so it is an important question और आ सकता है भाई लॉन्ग आंसर टाइप में, ठीक है। मैम की थोड़ी आवाज धीरे हो गई होगी क्योंकि बहुत देर से रिकॉर्डिंग कर रही हैं। ओके, तो एनर्जी अपनी बरकरार रहनी चाहिए भाई, है ना, हर हर महादेव। चलो ओके, सो ये बोल रहा है कि हमारी डिकम्पोजिशन हो रही है किसकी राजे, एजियो आइसोप्रोपेन की हेक्सेन के अंदर, ठीक है, और डाइनाइट्रोजन के अंदर। बहुत बढ़िया, फाइन। डिकम्पोजिशन के करस्पॉन्डिंग हमें ये डेटा जो है वो ऑब्टेन्ड हो रहा है। क्या करना है भाई, अपने को इसका रेट कांस्टेंट जो है निकालना है। अब बहुत सारे बच्चों को ना पता नहीं होता है, इसलिए वो इस रिएक्शन को अप्रोच ही नहीं कर पाते, इस क्वेश्चन को ट्राई नहीं कर पाते। क्या नहीं पता होता है उनको, ये नहीं पता होता है कि एजियो आइसोप्रोपेन की जो हेक्सेन में कन्वर्जन है बेटा वो फर्स्ट ऑर्डर kinetics को फॉलो करता है। किसको फॉलो करता है? First order kinetics. तो मैम फर्स्ट ऑर्डर kinetics में तो मैम उसको हमको ये वाली इक्वेशन यूज करवानी चाहिए थी कि T is equals to two point three zero three by K log of A naught by A. तो मैम वहाँ तो उसको कॉन्सेंट्रेशन देनी चाहिए थी, मैम यहाँ तो प्रेशर दे दिया, अब क्या करें मैम? बहुत सिंपल है, देख इधर आ। सपोज जैसे अगर मैं टाइम जीरो पे हूँ तो जो पहले जैसे कॉन्सेंट्रेशन ए नॉट होती थी वैसे ही पार्शियल प्रेशर भी हो सकता है। पार्शियल प्रेशर कितना है? पी नॉट है, ठीक है। चल अब सपोज क्या हुआ, टाइम टी आया, इस पे पार्शियल प्रेशर कितना रिड्यूस हो गया बेटा, पी नॉट माइनस पी के आसपास हो गया। कितना हो गया भाई? पी नॉट माइनस पी के आसपास हो गया, ठीक है जी। चलिए बहुत बढ़िया मैम, अच्छी बात है। अब मैम अगर ये पी हुआ है तो ये कितना है, ये पी होता है और ये पी होता है। कैसे निकालते हैं मैम? ये पी पार्शियल प्रेशर है उस गैसियस रिएक्टेंट का जो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ है। तो मैम ये जो पी होता है ना, इसको मल्टीप्लाई करते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। तो यहाँ पे वन था तो इसलिए वन पी लिख दिया, यहाँ पर भी वन वन था तो वन पी लिख दिया, ठीक है। अब मैम अगर मैं कोई टोटल प्रेशर निकालना चाहती हूँ हमारे रिएक्शन मिक्सचर्स का, तो वो क्या होगा ma'am, P naught minus P plus two P, बोले तो क्या ma'am P naught plus P आ जाएगा, राइट। तो मैम यहाँ से मुझे क्या पता चल गया कि पी टी क्या है, P T P naught plus P है, fine, am I clear? Okay, क्या है पी नॉट माइनस पी, और ये पी क्या है, पी पी है P T minus P naught, ठीक है। पी क्या है, P T minus P naught है, एम आई क्लियर, राइट। तो पी क्या है, P T minus P naught है। आई होप सबको समझ में आ गई होगी ये चीज भाई लोगों। ओके चलो अब मेरी बात ध्यान से सुनो भाई, इन क्वेश्चंस में लगाना तो फर्स्ट ऑर्डर है, क्या निकालना है भाई, फर्स्ट ऑर्डर का यूज करना है। फर्स्ट ऑर्डर जो है वो क्या बोलता है कि भाई के क्या होगा, 2.303 by T log of A divided by A minus X. Fine. अब क्या याद रखना है तुम्हें, ये याद रखना है कि ए या ए नॉट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा पी नॉट के। पी नॉट क्या है, इनिशियल पार्शियल प्रेशर, ठीक है। वैसे ही ए टी और ए माइनस एक्स ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा बेटा, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा पी नॉट माइनस पी के। एम आई क्लियर? किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, पी नॉट माइनस पी के, ठीक है, राइट। अब दिक्कत क्या है भाई कि हमारा जो ये ए माइनस एक्स है इसकी जगह हम पी नॉट बाई पी रख सकते हैं, तो ये टी जो है ये 2.303 by T divided by क्या हो जाएगा, log of P naught divided by P naught minus P. लेकिन दिक्कत क्या है, मेरे को ना ये पी नहीं पता, I don't know this P, ठीक है, मेरे को ना पी नहीं पता। फाइन, तो पी को क्या रख सकते हो, P T minus P naught रख सकते हो, क्या रख सकते हो पी को, P T minus P naught रख सकते हो, राइट। अब ये माइनस अंदर जाएगा तो टू पी नॉट आ जाएगा, तो क्या आ गया यहाँ पे, यहाँ पर आ गया two P naught minus P T. तो बस मेरे को इस फॉर्मूला का यूज करना है और हर केस के अंदर क्या निकालना है, के निकालना है, फिर क्या कर लेना है बेटा, उसका एवरेज ले लेना है। तो क्या आ जाएगा राजे, एवरेज रेट कांस्टेंट निकल के आ जाएगा। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, चलो करके बताती हूँ तुमको अच्छे से। तो पहला जो है हम के लेंगे, क्या होगा, ये होगा 2.303 डिवाइडेड बाई टाइम ले लो भाई। सपोज पहले जो है हमने पहले केस में अपना टाइम ले लिया कितना, अपना ये 360 वाला, ठीक है, लॉग करा, पी नॉट तो सेम ही रहेगा भाई, पी नॉट कितना है, 35 है, नीचे क्या आएगा बेटा, नीचे आएगा, ध्यान से देखो, two P naught minus P T, P T कितना है, 54 है, राइट। तो two into thirty five minus क्या आ जाएगा बेटा जी, 54 आ जाएगा। क्लियर है भाई? ओके फाइन। तो नीचे क्या आएगा, नीचे आएगा 70 माइनस 54, हम्म ओके, तो कितना बचेगा बेटा, 70 माइनस 54, 16 आ जाएगा। Fine, 2.303 divided by 360, तो लॉग ऑफ 35 बाई क्या आ गया बेटा, 16 आ गया। अब 35 को जब 16 से हम लोग डिवाइड करेंगे तो 2.1875 आएगा। क्या आएगा, 2.1875।
राइट। और लॉग ऑफ 2.1875 जो है वो 0.34 के आसपास आता है। कितना आता है बेटा? 0.34 के आसपास आता है। तो ये आ जाएगा 2.303 डिवाइडेड बाय कितना पुत्तर, 60 इंटू क्या कर दोगे, 0.34 कर दोगे। फाइन, इसको सॉल्व करना है अप्रोक्सीमेटली, मैंने आंसर लिखा हुआ है, अप्रोक्सीमेटली 2.175 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री आएगा। कितना आएगा भाई? 2.175 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री आ जाएगा। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, सेम तरीके से अब देखो, अब ज्यादा इसको हम वो नहीं कर रहे, बढ़ा नहीं रहे। सिमिलरली आप क्या करेंगे भाई, आप जो है अब टाइम क्या लेके चलेंगे, टाइम बेटा अब टाइम लेके चलेंगे आप 720, जैसे यहाँ 360 लिया था, टाइम क्या लेंगे आप 720 लेंगे। और इस पर पी टोटल क्या लेके चलेंगे भाई, पी टोटल ध्यान से देखो, पी टोटल लेके चलेंगे 63, कितना 63, ठीक है, राइट। अब वही फॉर्मूला का यूज करेंगे जो यहाँ पर किया था, K is equals to 2.303 by 720 आ जाएगा। लॉग ऑफ क्या करेंगे भाई, लॉग ऑफ इनिशियल वाला, इनिशियल कितना है 35 है, राइट, सो 2 इंटू 35 माइनस 63 करेंगे भाई। इसको अब सॉल्व कर लेंगे राजे, लॉग की वैल्यू भी मैंने आपको दे रखी है, मैं डायरेक्ट बता रही हूँ अब, ठीक है। सॉल्व करके अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा मेरा बच्चा, ये सॉल्व करके अप्रोक्सीमेटली ये आ जाएगा आपका 2.235, कितना आ जाएगा 2.235, ओके, सो 2.235 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री आ जाएगा। ये अपना के वन हो गया, ये क्या हो गया अपना के टू हो गया, फाइन। अब अपने को क्या करना है भाई, अपने को तो दोनों का एवरेज लेके चलना है, राइट। तो मेन के क्या होगा बेटा, दोनों का एवरेज हो जाएगा 2.175 प्लस 2.235 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री डिवाइडेड बाय क्या करा है हमने, 2 करा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे, एवरेज निकालेंगे, अपना के आ जाएगा, फाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, लेट्स मूव अहेड। अब देखो ये सेम क्वेश्चन उसी पर बेस्ड है, राइट, तो ये आप खुद कर सकते हैं, मैंने इसका सोल्यूशन जो है यहाँ पर अटैच करके रख दिया है, फाइन। आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स द लास्ट पोर्शन जो हमें पढ़ना है, इस पर बेस्ड क्वेश्चंस भी हमको करने हैं।
फाइन। तो अब हम क्या कर रहे हैं बेटा, हम कोलिजन थ्योरी कर रहे हैं फॉर chemical reactions. तो बेटा ये थ्योरी दी थी आपकी ट्रॉट्स और विलियम ने। क्या बोला था उन्होंने? उन्होंने बोला था कि भाई रिएक्शन को अगर अकर करना है तो रिएक्शन को अकर करने के लिए रिएक्टेंट्स को आपस में क्या करना पड़ेगा बेटा, कोलाइड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा बेटा, रिएक्शन को अकर करवाने के लिए रिएक्टेंट्स को आपस में भिड़ना पड़ेगा, कोलाइड करना पड़ेगा, ठीक है, राइट। अच्छा, अब जनरली हमारे जो कोलिजन्स होते हैं वो बायोमोलिकुलर ही होते हैं, फाइन। दो या दो तीन मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स कोलाइड कर सकते हैं, उससे ज्यादा मॉलिक्यूल साइमल्टेनियसली कोलाइड भी नहीं कर सकते, ठीक है। और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो कोलाइड करते हैं रिएक्शन को अकर करवाने के लिए, वो रिएक्शन की मॉलिक्यूलरिटी होती है। तो यही रीजन है कि मॉलिक्यूलरिटी कभी तीन से ज्यादा पॉसिबल नहीं होती, है ना। अब हमने ये पढ़ लिया कि कोलिजन दो तीन चार के बीच में हो सकती है, लेकिन इन भाई लोगों ने, मतलब ट्रॉट्स और विलियम ने, इन्होंने जो स्पेसिफिकली कंसिडर करी थी वो बाई मॉलिक्यूलर कोलिजन करी थी बेटा। कौन सी कोलिजन करी थी? बाई मॉलिक्यूलर कोलिजन करी थी। एम आई क्लियर एवरीवन? ठीक है, राइट। अब ये जो हमारी थ्योरी है, <clears throat> पहली चीज तो इसने बोली कि रिएक्शंस होने के लिए रिएक्टेंट्स को कोलाइड करना पड़ेगा। इसने जो करी बायोमोलिकुलर कोलिजन करी, मतलब दो रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड करे। तीसरा ये बोला बेटा, ये बोला कि जो हमारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स है ना, वो क्या होते हैं, वो हार्ड स्फीयर्स होते हैं। क्या होते हैं? हार्ड स्फीयर्स होते हैं, राइट। और ये जो हार्ड स्फीयर्स है आपस में कोलाइड करते हैं रिएक्शन को अकर कराने के लिए, फाइन। फिर उन्होंने बोला कि भाई जितनी भी नंबर ऑफ कोलिजन हमारी हो रही होती है गैस मॉलिक्यूल्स में यूनिट टाइम, यूनिट टाइम मतलब एक सेकंड के अंदर, राइट, यूनिट वॉल्यूम मतलब एक लीटर के अंदर जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, राइट, उतनी नंबर ऑफ कोलिजन्स क्या कहलाती है, हमारी कोलिजन फ्रीक्वेंसी कहलाती है। जितनी ज्यादा कोलिजन फ्रीक्वेंसी होती है उतना ही ज्यादा रिएक्टेंट्स रिएक्ट करते हैं और उतना ही ज्यादा रिएक्शन का रेट होता है। क्या होती है कोलिजन फ्रीक्वेंसी बेटा? ये होती है वो नंबर ऑफ कोलिजन्स जो एक सेकंड में एक लीटर में जितने मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है गैस के वो करते हैं, ठीक है। रूम टेम्परेचर पर जो हमारी कोलिजन फ्रीक्वेंसी जेड होती है, ये क्या होती है बेटा? ये होती है दस की पावर पच्चीस। क्या होती है बेटा? टेन की पावर ट्वेंटी फाइव होती है। फाइन, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चे। नेक्स्ट क्या है? Effective collision. अब सवाल आता है कि मैम जितनी भी कोलिजन हो रही है क्या सारी कोलिजन रिएक्टेंट की आपस में प्रोडक्ट बना देंगी? नहीं बेटा, कुछ ही कोलिजन जो है वो हमारी इफेक्टिव होती है। और ये कौन सी कोलिजन होती है जो इफेक्टिव होती है बेटा? ये दो क्राइटेरिया को ओबे करती है। पहला थ्रेशोल्ड एनर्जी। थ्रेशोल्ड एनर्जी वो मिनिमम एनर्जी होती है जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स को रिक्वायर्ड होती है इफेक्टिव कोलिजन करने के लिए। अगर इस एनर्जी से कम एनर्जी है रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स के पास, तब उनके बीच की जो कोलिजन होगी वो इफेक्टिव नहीं होगी। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट है एक्टिवेशन एनर्जी। अब देखो रूम टेम्परेचर पर रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स के पास कुछ एनर्जी है, राइट। थ्रेशोल्ड एनर्जी तक जाने के लिए उनको थोड़ी एनर्जी देनी पड़ती है, तो जो ये थोड़ी एनर्जी देनी पड़ती है यही क्या होती है, एक्टिवेशन एनर्जी होती है। एक्टिवेशन एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होती है, कभी भी किसी रिएक्शंस के लिए जीरो नहीं होती। वैसे ये जो हमारी लाइन है ये ncert ने लिखी है, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, राइट, और वो एक्सेप्शन है आयनिक रिएक्शंस। आयनिक रिएक्शंस की होती है एक्टिवेशन एनर्जी जीरो। ठीक है, चलो आगे चलते हैं भाई। तो हमारा पहला जो क्राइटेरिया है इफेक्टिव कोलिजन का वो क्या है कि थ्रेशोल्ड एनर्जी के बराबर एनर्जी होनी चाहिए, विच इज एनर्जी क्राइटेरियन। दूसरा क्राइटेरिया क्या है कि भाई कोलिजन से पहले जो मॉलिक्यूल्स है वो प्रॉपर ओरिएंटेशन में कोलाइड करने चाहिए। क्या करने चाहिए बेटा? प्रॉपर ओरिएंटेशन में कोलाइड करने। जैसे ए और बी अगर इस ओरिएंटेशन में कोलाइड करते हैं तो पहले वो हमारा कॉम्प्लेक्स बनाएंगे, activated complex which is a transition state, फिर वो टूट के अपना प्रोडक्ट आसानी से दे देगा। लेकिन अगर वो सपोज आधे टेढ़े डायरेक्शन में अप्रोच कर रहा है तो कोई प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो एक प्रॉपर ओरिएंटेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है, राइट। चलिए अब बेटा यहाँ पर अगर हम ये एनर्जी फैक्टर, ठीक है, और प्रोबेबिलिटी फैक्टर को कंबाइन कर दें, फाइन, तो यहाँ से हमारा पता चलता है रेट कांस्टेंट के का, और ये अर्हेनियस ने पता किया था। अर्हेनियस ने बोला था कि जो रेट कांस्टेंट है, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन है, वो किस किस पे डिपेंड करता है बेटा? एक तो प्रोबेबिलिटी फैक्टर पे डिपेंड करता है, एक डिपेंड करता है कोलिजन फ्रीक्वेंसी पे, एक डिपेंड करता है एनर्जी फैक्टर पर, ठीक है। अब ये जो P इंटू जेड है, मतलब प्रोबेबिलिटी फैक्टर और कोलिजन फ्रीक्वेंसी, जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो एक नया फैक्टर निकल के आता है विच इज ए. ए क्या है? अर्हेनियस कांस्टेंट है, राइट। और ये ये क्या दिख रहा है? ये तुमको एक्टिवेशन एनर्जी दिख रही है, फाइन। तो ये अर्हेनियस इक्वेशन है। अब अर्हेनियस इक्वेशन को बहुत अलग-अलग तरीकों से लिखा जा सकता है। जैसे पहला तरीका क्या है कि भाई K is equals to A into E की power minus A by R T. अब आप, आप क्या करिए, दोनों साइड नेचुरल लॉग ले लीजिए, है ना। तो क्या होगा, L N K equal to L N A plus L N E की power minus A by R T होगा, ठीक है। अच्छा, अब पावर आगे आ गई तो एल एन ई क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहाँ क्या आ गया, एल एन ए आ गया, इक्वल टू एल एन के आ गया, ठीक है। सो एल एन के क्या आ गया, L N A minus A by R T निकल के आ गया, फाइन, ओके। अब ये एक और फॉर्म है आपकी किसकी, अर्हेनियस इक्वेशन की। अब आप चाहें तो इसको नेचुरल लॉग में भी, नेचुरल लॉग को जो है लॉग बेस टेन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, 2.303 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 2.303 लॉग के इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा जी, ये इक्वल हो जाएगा 2.303 लॉग ए के minus E A by R T. तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग के दो, दोनों साइड 2.303 से डिवाइड कर देते हैं, equal to log A minus E A divided by 2.303 R T. Fine, तो ये एक और फॉर्म हो जाएगी किसकी, अरहेनियस इक्वेशन। ठीक है, अब अरहेनियस इक्वेशन को अगर आप दो डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स पे स्टडी कर रहे हैं तो उनके जो रेट कांस्टेंट है वो भी अलग आएँगे। तो एक कंपेरेबल फॉर्म भी होती है अरहेनियस इक्वेशन की। ये क्या होती है, log K two by K one is equals to E A divided by two point three zero three R into one by T one minus one by T two. ठीक है, राइट, इसको हम न्यूमेरिकल्स में काफी जगह पर यूज करेंगे, है ना। चलो आगे आ जाओ। अब देखो भाई कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पे, राइट। मैं जो है ना डिस्कस वही करूँगी बेटा जो बोर्ड प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफी सारे ना उटपटांग क्वेश्चंस भी दे रखे हैं। जैसे एक ये क्वेश्चन है, बहुत उटपटांग क्वेश्चन है। इसमें पता है क्या बोल रहा है, इसमें ये बोल रहा है कि तेरे को ना ग्राफ प्लॉट करना है L N K versus one by T का, और उस ग्राफ को प्लॉट करेगा तो देख होगा क्या कि अगर तू L N K versus one by T को प्लॉट करेगा, है ना, तो तेरी ये इक्वेशन जो है यहाँ पर लगेगी। अब इस इक्वेशन में अगर मैं ध्यान से देखूँ तो भाई ये जो है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन जा रही है, y is equals to C plus M X वाली, क्लियर है। तो यहाँ पर जो तेरा इंटरसेप्ट है वहाँ से एल एन ए आएगा, एल एन ए से ए आएगा, और जो तेरा स्लोप है वो minus E A by R है, तो वहाँ से तेरी ई ए आएगी। ठीक है जी, तो पहले इन डेटा से तेरे को ग्राफ बनाना है, फिर वहाँ से स्लोप निकालना है, फिर इंटरसेप्ट निकालना है। तो भाई कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे क्वेश्चंस करने की, अपार्ट फ्रॉम द फैक्ट मैंने एक तुमको करवाया है स्लोप वाला, उसके जैसा ही है ये। फाइन, तो ये आप टोटली स्किप कर सकते हो। फिर भी कोई पढ़ना चाहता है तो मैंने सोल्यूशन लिखा हुआ है, लेकिन बोर्ड प्रोस्पेक्टिव से ये लेक्चर है तो मैं ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल एंटरटेन नहीं करना चाहती हूँ। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट पे आते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये बोल रहा है कि रेट कांस्टेंट जो है for the decomposition of hydrocarbon वो इतना है, कितने टेम्परेचर पर, 546 केल्विन टेम्परेचर पर। फाइन, इस टेम्परेचर पर जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो कितनी है बेटा, वो है 179.9 kilo joule per mole. What will be the value of pre exponential factor? तुम्हें एक वैल्यू निकालनी है। क्या करना है भाई, एक ही वैल्यू निकालनी है। देखो बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। पहले तो इतना समझ में आ गया कि मैम अपने को इस क्वेश्चन में करना क्या है, अपने को ना इस क्वेश्चन में एक ही वैल्यू निकालनी है, ठीक है। सबसे पहली चीज तो ये क्लियर हो चुकी है, ठीक है। अब मैम इक्वेशन कौन सी लगेगी, अरहेनियस इक्वेशन लगेगी, क्योंकि वहीं पर ही अरहेनियस फैक्टर होता है। क्या होता है Arrhenius equation, A is equals to K is equals to A into E की power minus E A by R T है। एम आई क्लियर? ठीक है, राइट। चलो अब बेटा यहाँ पर अगर मैं इसको लॉग वाली फॉर्म में लिखूं तो लॉग वाली फॉर्म क्या है, log K is equals to log A minus E A by R T divided by two point three zero three. Am I clear? ये क्या इसकी लॉग वाली फॉर्म है भाई लोग, ठीक है। अब इस लॉग वाली फॉर्म में अपन क्या करते हैं, अपन वैल्यूज को जरा पुट करते हैं, अपने को दे रखी है ना वैल्यूज यहाँ पे, ठीक है। चल अब लॉग ए क्या हो जाएगा भाई, लॉग ए हो जाएगा log K plus E A divided by two point three zero three R T हो जाएगा, ठीक है जी। चल अब के की वैल्यू क्या दे रखी है, ध्यान से पढ़, के की वैल्यू इतनी दे रखी है अपनी, पुट कर दो भाई। तो log of two point four one eight into ten की पावर माइनस फाइव आ गया, ठीक है, प्लस ई ए, ये क्या एक्टिवेशन एनर्जी किलो जूल में दे रखी है, इसको जूल में कन्वर्ट करके लिखेंगे तो क्या होगा, one seventy nine point nine into ten की पावर थ्री आ जाएगा। फाइन, डिवाइड करोगे किससे, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से। फाइन, आर कितना है, आर, आर है eight point three one four, clear है। टी कितना है, टी टेम्परेचर अपने को कितना दे रखा है बेटा, ये दे रखा है फाइव फोर्टी सिक्स, कितना दे रखा है, फाइव फोर्टी सिक्स दे रखा है। फाइन, देखो बहुत सिंपल है यार। पहली बात तो अगर तुम्हारे को ये दिख रहा है लॉग two point four one eight into ten की पावर माइनस फाइव, ठीक है, ये log A plus log B से सॉल्व हो सकता है। क्या लिख सकते हो इसको, log A plus log B, तो क्या हो जाएगा log of two point four one eight plus log of ten की पावर माइनस फाइव, तो बेटा टेन की पावर माइनस फाइव तो माइनस फाइव लॉग टेन होगा। फाइन, तो ये किसके इक्वल आएगा, आएगा minus five plus two point four one eight. Clear है, तो पुट कर दो भाई इधर, क्या log of two point four one eight, ठीक है, तो पुट करा, क्या आया minus five plus log of two point four one eight plus, ठीक है, इसकी वैल्यू अपन निकालेंगे इंटू टेन की power three divided by two point three zero three into eight point three one four into five forty six. Fine, okay, चलो तो यहाँ पर टू पॉइंट फोर वन एट को अगर हम पुट करेंगे तो क्या आएगा, zero point three eight three four plus जो है ये कितना आएगा मेरा बच्चा, ये आएगा आपका one seventy nine point nine into ten की power three divided by two point three zero three into eight point three one four into five forty six ठीक है? फाइन इसको सॉल्व करना अच्छे से घर जाके आराम से, क्योंकि थोड़ी लेंदी कैलकुलेशन है। सॉल्व करके अप्रोक्सीमेटली जो है ये मैं बता देती हूँ, ये आएगा twelve point five nine two four ठीक है? राइट बट ये जो वैल्यू आई है, अब लॉग ए की वैल्यू आई है। किसकी वैल्यू आई है? लॉग ए की। राइट तो लॉग ए कितना आ गया आपका? पुत्र, ध्यान से देख। लॉग ए जो है अपना निकल के आ चुका है। कितना? Twelve point five nine two four ठीक है, कितना आया? Twelve point five nine approximate आया। तो ए क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा anti log of twelve point five nine भाई, ठीक है? और एंटी लॉग ऑफ़ दिस की वैल्यू अपने को दे रखी है, कितनी? Three point nine one two into ten की पावर ट्वेल्व। तो approximately three point nine into ten की पावर क्या ले लोगे? ट्वेल्व। क्या आ गया अपना? ए यानी प्री एक्सपोनेंशियल फैक्टर। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं पुत्र जी, आगे आते हैं जी। अब अब देखिए जो 24 और 25 है ना, वो जो क्वेश्चंस है मेरा बच्चा, वो आपके फ़र्स्ट ऑर्डर के रेट कांस्टेंट पे ही बेस्ड हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, मैं आपको उनके सोल्यूशंस दे दूँगी, आप उनको रेफर कर सकते हो। उनके जैसे सिमिलर क्वेश्चंस हमने पहले कर लिए हैं, ठीक है। तो हम वो सारे क्वेश्चंस करते हैं जो हमने टच नहीं करे हैं। फाइन, चलो तो अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये बोल रहा है calculate the activation energy, right, किसके लिए? डीकम्पोजिशन ऑफ हाइड्रोकार्बन के लिए, जिसकी अरहेनियस इक्वेशन ये है। फाइन, अब देखिए ये तेरे को अरहेनियस इक्वेशन दे रखी है, लेकिन भाई अरहेनियस इक्वेशन तो कुछ अलग तरीके की दिखती है ना, कैसी दिखती है? वो होती है K is equals to A into E की power minus A by R T होती है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि हमको निकालनी अल्टीमेटली क्या एक्टिवेशन एनर्जी है, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, on comparing one with two, on comparing one with two, ठीक है, हम वन को टू के साथ जो है कंपेयर कर रहे हैं भाई, ठीक है। तो क्या हो रहा है भाई, देखो भाई, माइनस ये भाई आर टी किसके इक्वल आ रहा है, यार है minus twenty eight hundred kelvin by T के। अब टी से टी कट लेगा, ये क्या हो जाएगी twenty eight hundred Kelvin into R. R क्या होगा बेटा? आर होगा 8.314 joule per kelvin per mole. Fine, अगर आप किलो जूल में बनाना चाहते हो तो इसको थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे, ठीक है, राइट। लेकिन नहीं तो फिर इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा two thirty three seven nine zero joule per mole. Kilo joule में कन्वर्ट करना चाहते हो तो थाउजेंड से क्या कर सकते हो बच्चों, डिवाइड कर सकते हो। Am I clear everyone? Okay, चलिए फाइन। सो यहाँ पर हमने जो है सारे टाइप इंपॉर्टेंट कर लिए हैं। इसके अलावा जो नॉन सो इम्पोर्टेंट लास्ट के क्वेश्चंस हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, एक बार सोल्यूशन मैंने लिख दिया, आप उसको देख सकते हैं, लेकिन उनको करने की जरूरत नहीं है, पेपर में नहीं आएंगे भाई। पेपर में जो चीजें आएंगी जैसी आएंगी मैंने वीडियो में अच्छे से सॉल्व करवा दी हैं। Am I clear everyone? ठीक है, सो आज के लिए बस इतना ही होता है हमारा लेक्चर खत्म। I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। तो बच्चों ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और जय हिंद।